Good evening everyone. कल हम पढ़ रहे थे स्टेट्स के बारे में और स्टेट्स के कुछ स्टेट्स हमने सब जो हैं कवर नहीं कर पाए थे, उन स्टेट्स से हम कंटिन्यू करेंगे और आज हम कवर करने की कोशिश करेंगे जो आपका एशिया है उसका Political Map. ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है Political Map. मैं आपको इसलिए एशिया के ही जर्नी स्टार्ट करवा रहा हूँ और कुछ फिजिकल फीचर्स अभी भी मिस हैं, ये मत सोचना कि मैं फिजिकल फीचर्स मिस कर रहा हूँ, डायरेक्ट Political Map पे जंप कर रहा हूँ। अगर आपको मेरी वॉइस क्लियर आ रही है तो आप जल्दी से कमेंट करके बताने वाले हो और सारी चीज़ें अगर ओके हैं तो भी आप कमेंट करके बताने वाले हो। कोई इशू है तो आप मुझे तुरंत बता दीजिए ताकि हम इशू को रिजॉल्व करें और विदाउट वेस्टिंग टाइम हम सारी की सारी चीज़ें कवर करने की कोशिश करेंगे, जैसे हम रोज़ कर रहे हैं। आपको बड़ा मज़ा भी आ रहा है और अगर कोई दिक्कत हो रही है तो भी आप हमेशा कमेंट करके बता रहे हो, ऐसे ही कमेंट करके हमेशा आपको बताते रहना है। वॉइस अगर क्लियर है, सारी चीज़ें क्लियर हैं तो जल्दी से आप मुझे कमेंट करो और हम स्टार्ट करते हैं हमारे सेशन को। सभी के लिए गुड इवनिंग। <clears throat> लगता है अभी सभी सो के नहीं उठे साढ़े पाँच बजे के टाइम पे, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, वो लोग आपका वीडियो जो वीडियो है वो, वो बाद में भी देख सकते हैं। अभी हम हमारे सेशन को स्टार्ट करते हैं। कल मैंने आपको बताई थी काफ़ी सारी स्टेट्स, इनमें से बेरिंग स्टेट हमने पढ़ी थी, तातर स्टेट पढ़ी थी, Korean state, Formosa state, Luzon state, मराका मका, मकाजार स्टेट जो है उसका सुंडा स्टेट, ये सारी स्टेट्स कल हमने कर ली थी। और आज हम जो पढ़ रहे थे कुछ स्टेट्स को, एक तो मलक्का स्टेट मैं आपको बता रहा था। मलक्का स्टेट पे हम आते हैं तो मलक्का स्टेट कहाँ पे, यहाँ पे ये मेनलैंड चाइना है, क्लियर। और यहाँ पे अगर आप आओगे तो ये जावा आइलैंड है। तो यहाँ पे जो आपका अगर स्ट्रेट ऑफ मलक्का के पास पहुँचते हो तो मलाया पेनिनसुला और सुमात्रा इन दोनों को सेपरेट करती है और ये यूनाइट किसको करती है, जावा सी और बे ऑफ बंगाल को यूनाइट करती है। एटलस में तुरंत हाईलाइट करते जाना। उसके बाद एक मोस्ट इंपोर्टेंट स्टेट है जिसे हम बोलते हैं स्टेट ऑफ जोहर। ये अभी Political Map में काम आएगी, इसलिए याद रखना। जैसे ही आप यहाँ पे पहुंचे तो ये जो कंट्री आपको दिख रही है, यहाँ पे एक कंट्री है सिंगापुर नाम की। एक सिंगापुर कंट्री एक छुटकू सी कंट्री है, काफ़ी सारे आइलैंड है, लगभग 52 आइलैंड की एक कंट्री है। ये कंट्री डेवलप्ड कंट्री के अंडर आती है, एक बड़ा सा पोर्ट है। क्यों? क्योंकि मलक्का स्ट्रेट का इसको बेनिफिट मिला हुआ है। मतलब क्या होता है, कभी भी आप ट्रैवल करने घूमने के लिए जाते हो तो वहाँ पर एक दुकान दिखाई देती है, तो दुकान के चारों तरफ का एरिया जो है वो डेवलप्ड आपको दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं। स्ट्रेट ऑफ मलक्का के यहाँ पे इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं, इसकी वजह से सिंगापुर एक डेवलप्ड स्टेट है। और स्ट्रेट ऑफ जोहर क्या करती है, मलाया पेनिनसुला से सिंगापुर को सेपरेट करती है। क्लियर? मतलब मलाया पेनिनसुला यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे स्ट्रेट ऑफ जोहर है, उसके बाद सिंगापुर है, और साउथ में अगर आप जाओगे तो फिर आपको मलक्का स्ट्रेट देखने को मिलेगी। तो कुछ इस तरह से कॉम्बिनेशन मिलता है। उसके बाद ये जो स्ट्रेट है, ये दो स्ट्रेट बड़ी ही इंपॉर्टेंट स्ट्रेट हैं। सबसे पहला स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज। अब स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज आप देख रहे हैं तो ये कहां पे है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट स्ट्रेट। यहां पे जाके देखोगे ये है पर्शियन गल्फ। क्लियर? इस एरिया को हम क्या बोलते हैं, पर्शियन गल्फ बोलते हैं। और पर्शियन गल्फ को गल्फ ऑफ ओमान से मिलाने वाली जो स्ट्रेट होती है उस स्ट्रेट को हम क्या बोलते हैं, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज बोलते हैं। तो गल्फ ऑफ ओमान से मिलाने वाली स्ट्रेट कौन सी हो गई, ओमान हो गई। यहाँ पे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज आपको दिखाई दे रही है, ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज आपको याद रखनी है। क्लियर? स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज में कई बार क्वेश्चन बनता है। कैसा क्वेश्चन बनता है, कौन सी दो वाटर बॉडी हैं, तो एक पहली पर्शियन गल्फ है और दूसरी वाटर बॉडी हमारी कौन सी हो गई, यहाँ पे ओमान के पास आओगे तो ये ओमान आपको मिल गई। तो दो वाटर बॉडीज। क्लियर? यहाँ पे सेपरेट किसको कर रही है, तो यहाँ पे एक ओमान नाम की कंट्री है, ओमान नाम की कंट्री को ईरान नाम की कंट्री से सेपरेट करती है। ये दो सेपरेशन आपके हो गए, इनको आपको याद रखना है। इतना अगर याद हो गया तो उसके बाद यहाँ पे स्ट्रेट ऑफ बब अल मानदेब और याद रख लेना। क्लियर? कौन सी स्ट्रेट है, मेरे साथ एक बार बोलते जाओ आप ताकि तुरंत याद हो जाए। एक्चुअली ये उर्दू वाले नाम हैं, यहाँ पे अरेबिक टर्म्स हैं ये, लेकिन आपको याद तो रखना ही पड़ेगा क्योंकि हमेशा यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये हॉर्मूज और बब अल मानदेब तो हमेशा से ही क्वेश्चन बनाता है। तो बब अल मानदेब क्या करता है, यहाँ पे रेड सी है। क्लियर? इस रेड सी के बाद जाओगे तो सेकंड जो आपका क्या बनता है, यहाँ पे ओमान के बाद यमेन बनता है और यहाँ पे गल्फ ऑफ अडेन है, इस गल्फ ऑफ अडेन और रेड सी को जोड़ता है। तो यहाँ पे बब अल मानदेब की जो स्ट्रेट है वो किसको जोड़ती है, रेड सी को, और यहाँ पे अगर आप जाओगे गल्फ ऑफ अडेन है, उन दोनों को जोड़ती है। सेपरेट यहाँ पे कौन कौन होता है, ये जो अफ्रीकन कंट्रीज हैं और प्लस यहाँ पे आप आओगे तो यहाँ पे ओमान वाला पार्ट है, ये सेपरेट होता है। तो यहाँ पे ये सीधे के सीधे आप पहुंचोगे तो ये दोनों आपके सेपरेशंस आपको याद रखने हैं। प्लस ये जो स्ट्रेट है ये एशिया और अफ्रीका की बाउंड्री को भी बनाती है, इसको भी आपको याद रखना है। अब ये सारी स्ट्रेट्स आपको पता चल गई। अब उसके बाद और इंपोर्टेंट स्ट्रेट कौन सी हैं, उन इंपोर्टेंट स्ट्रेट को और मैं आपको बताता हूं। यहां पे जैसे आप टर्की के पास जाओगे तो ये जो कंट्री है इसको हम बोलते हैं टर्की। अभी मैं आपको पॉलिटिकल मैप ही कराने वाला हूं, फिर कुछ फिजिकल फीचर्स मैं आपको बताऊंगा। कारण क्या है, बीच में पॉलिटिकल क्यों, सारे फिजिकल क्यों नहीं, क्योंकि कल को क्वेश्चन आपका बन जाता है। कैसा क्वेश्चन बन जाता है कि हिमालय किन कंट्रीज में, तो जब तक आपको कंट्रीज पता नहीं होंगी तब तक फिजिकल फीचर्स आप याद ही नहीं रख पाओगे। कैस्पियन सी के चारों तरफ की कंट्रीज आपको बतानी है, तो हमें क्या करना है, हमारे मैप में अंडरस्टैंडिंग लेके आनी है। हमें कम से कम रट्टा मार के या कम से कम चीज़ों को दिमाग में रख के ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू।
सॉल्व करने हैं, इसलिए मैं आपको ये सारी की सारी चीज़ें एक साथ दे रहा हूँ, जो कि बड़ी मुश्किल से आपको कहीं अदर सोर्सेज पे मिलती हैं। तो यही हमारा ऑब्जेक्टिव रहा है शुरू से कि कम रट्टा और ज़्यादा काम हमें करना है। तो यहाँ पे सीधे के सीधे हम जाते हैं, दो स्ट्रेट कौन सी हैं, स्ट्रेट ऑफ बॉस्पोरस है और दूसरा डेडेनाली स्ट्रेट है। इनकी लोकेशन समझने, समझ लेना और स्क्रीनशॉट जरूर ले लेना ताकि आपको बाद में फ्यूचर में दिक्कत ना हो। जैसे आप यहाँ पे गए, ये क्या है, ब्लैक सी है, क्लियर। ब्लैक सी के बाद अगर आप जाओगे तो इसके बीच में जो वाटर बॉडी दिख रही है ना, इसको हम बोलते हैं सी ऑफ मरमरा। और उसके बाद यहाँ पे आप आओगे तो इसको हम बोलते हैं एजियन सी, और ये जो पार्ट है ये कौन सा है, मेडिटेरेनियन सी। पूरी ज्योग्राफी समझने की कोशिश करिए, तुरंत सारी चीजें समझ जाएंगी। फिर ये बड़ा सा मैप मैं आपको यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ इसका। यहाँ पे क्या है आपका, ये टर्की नाम की कंट्री है। टर्की नाम की कंट्री के बाद ऊपर की तरफ जाओगे नॉर्थ की तरफ तो क्या होता है आपका, ब्लैक सी है। वेस्ट की तरफ जाओगे तो सी ऑफ मरमरा है। उस वेस्ट के साउथ की तरफ जाओगे तो एजियन सी है। एजियन सी के साउथ में जाओगे तो क्या है, मेडिटेरेनियन सी है। मतलब एक सिंपल सा टर्म मैं आपको बता रहा हूँ। सपोज करिए कि आप आपकी प्राइवेट जो आपके पास बोट है वो प्राइवेट बोट लेके निकले। आप कहां से जा रहे थे, इंडिया से जा रहे थे। मैं मैप आपको बताता हूं। इंडिया से जाना था आपको कहां पे, ब्लैक सी में जाना था। तो आप कैसे जाओगे, यहां से मुंबई से निकले, मुंबई से निकलने के बाद गल्फ ऑफ अडेन में जाओगे, स्ट्रेट ऑफ बबल मानदेव पार करोगे, रेड सी में पहुंच गए। रेड सी को पार करने के बाद सनाई पेनिनसुला कहलाता है ये, यहां पे जाओगे तो सुएज कैनाल, सुएज कैनाल के बाद क्या आ गया, मेडिटेरेनियन सी, भूमध्य सागर यहां पे आ गया। अब जैसे ही भूमध्य सागर आया, इस भूमध्य सागर के बाद आप पहुंचते हो तो यहां पे क्या निकलता है आपका, ये ऊपर की तरफ जाओगे तो strait of Hormuz, strait of Hormuz से पहले आप जाओगे तो यहाँ पे एजियन सी मिल गया, मिलेगा, उसके बाद सी ऑफ मरमरा मिलेगा, उसके बाद ब्लैक सी मिलेगा। क्लियर, इतना आपको याद हो गया कैसे कैसे पहुंचोगे, मेडिटेरेनियन सी, एजियन सी, जो यहाँ पे मरमरा सी, और उसके बाद कौन सा हो गया, ब्लैक सी। अब हम इन दोनों स्टेट को खोजने की कोशिश करते हैं। upsc ऑलरेडी क्वेश्चन पूछ चुका है, लेकिन इतने डिटेल में आपके एटलस में नहीं दिया हुआ, आप कहीं इसका मैप बना लीजिए लीजिए क्योंकि ये कई बार पूछा जाता है। अब हम मेडिटेरेनियन सी से कहां पे आ गए थे, एजियन सी, और फिर मैंने बोला था मरमरा सी है, उसके बाद मैंने बोला था कि ब्लैक सी है। यहाँ पे टर्की नाम की कंट्री है। तो जैसी मरमरा सी और ब्लैक सी को हम जोड़ते हैं, उस जोड़ने के लिए एक पतली सी वाटर बॉडी नेचुरली बनी हुई है, इसको हम क्या बोलते हैं, डेडेनालीज स्ट्रेट बोलते हैं। क्लियर, इसको आपको याद रखना, डेडेनालीज स्ट्रेट्स को याद रखना है। उसके बाद मरमरा के बाद आप जाओगे तो एक पतली सी स्ट्रेट और है, इसको हम क्या बोलते हैं, बॉस्पोरस बोलते हैं। तो आपको याद क्या रखना है कि बॉस्पोरस स्ट्रेट किस किस को कनेक्ट करती है, बी फॉर ब्लैक सी और एम फॉर मरमरा। तो आप ऐसा कुछ भी लिख सकते हो, बी बी एम करके ये करती है, कनेक्ट करती है। बॉस्पोरस स्ट्रेट ब्लैक सी और मरमरा सी को कनेक्ट करती है। अब डेडेनाली स्ट्रेट जो आपके पास है तो आप डी एम ए करके आप याद रख सकते हो, कैसे भी याद आपको रखना है कि डी एम ए करके आप याद रख लो। तो डेडेनाली स्ट्रेट किसको कनेक्ट कर रही है, एक तो मरमरा सी को और दूसरा किसको कनेक्ट कर रही है, एजियन सी, जो कि मेडिटेरेनियन सी का पार्ट है। तो ये क्वेश्चन सीधे पूछ लिए जाते हैं। अब यहां से और क्वेश्चन कौन से बनते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूं। यहां पे अगर आप जाओगे तो ये इस्तानबुल नाम की कंट्री है, पहले से कॉन्स्टेंटिनोपल बोलते थे, हिंदी में इसे हम क्या बोलते थे, कुस्तुनतुनिया बोलते थे। कौन सी कंट्री बोलते थे? कुस्तुनतुनिया कंट्री आप इसे बोलते थे। इस्तानबुल नाम की कंट्री इसे बोला जाता था। अब इस्तानबुल नाम, इस्तानबुल पहले जो आपका एंशिएंट सिल्क रूट है उसमें आता था, प्रेजेंटली कहां पे आता है? टर्की के अंडर आता है। याद रखना, Istanbul occupies the key position in world history. World history में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेस ये है। क्यों? क्योंकि इस पे जिसने कब्जा कर लिया, यहां पे अगर आप पूरा का पूरा मैप देख पा रहे हो तो यहां पे देखिए कि ये पूरा का पूरा वाटर है और यहां से आप एशिया से जाओगे एंशिएंट सिल्क रूट से तो एक छोटा सा पॉइंट ही है जहां से आप यूरोप में प्रवेश कर सकते हो। अदरवाइज कॉकेसस माउंटेन को पार करके यूरोप में आपको जाना पड़ेगा और ये माउंटेन्स पे होती है बर्फ जो होता है डिफिकल्ट। तो यहां पे जैसे ही आप पहुंचते हो तो ये जो आपके पास पार्ट है इस्तानबुल का पार्ट हो जाता है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, और इस पे कब्जा करने के लिए कई सारे होली वॉर्स को लड़ा गया है, धर्म युद्धों को लड़ा गया है। किस किस के बीच? यहाँ पे होती है क्रिश्चियनिटी और यहाँ पे होते थे आपके इस्लामिज्म को फॉलो करने वाले। तो इस्तानबुल को ऑक्यूपाई करने के लिए काफी सारे वॉर लड़े गए हैं। और ये इस्तानबुल किस यहाँ पे किस स्टेट के पास आता है? तो स्टेट ऑफ बॉस्पोरस के पास ये बसा हुआ है। और एक और बात, मोस्ट इंपोर्टेंट बात बता रहा हूं मैं आपको कि स्ट्रेट ऑफ बॉस्पोरस है ये टर्की को एक ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री कंट्री बना देता है। कैसे बना देता है? इसके वेस्ट वाला जो पार्ट होता है ये पार्ट कहां पे पहुंच जाता है? यूरोप में पहुंच जाता है। और ईस्ट वाला पार्ट कहां पे आ जाता है? एशिया में आ जाता है। तो Istanbul is the city of two continents. याद रखना, ये इस्तानबुल एक ऐसी सिटी है जो दो कॉन्टिनेंट में बसी हुई है, एक साइड एशिया में है और एक साइड कहां पे है आपका यूरोप में है। और ये सेपरेशन किससे होता है? बॉस्पोरस से होता है। इसी तरह से टर्की भी आपकी कैसी कंट्री है? ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री है। इसका छोटू सा पार्ट कहां पे आता है? यूरोप में आता है, और ईस्टर्न पार्ट में एक बड़ा सा पार्ट आता है। इसको आपको समझना है। अगर आपने ये समझ लिया तो ये सारी की सारी स्टेट्स आपको क्लियर हो गई और आप मुझे जल्दी से कमेंट करके बताओगे। और अगर आपको समझ आ गया तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, ये आपकी एटलस में ड्रॉ कर लेना, ये मैप आपको आपकी एटलस में नहीं मिलेगा। लेकिन अगर upsc की तैयारी कर रहे हो तो परफेक्ट इससे क्वेश्चन जरूर आपको मिलेंगे, तो ये आप जरूर से जरूर ड्रॉ कर लेना। प्रिंट आउट निकलवा सकते हो तो वो निकलवा लो, लेकिन अगर ड्रॉ करोगे तो तुरंत आपको याद भी हो जाएगा और साथ के साथ ड्रॉ हो जाएगा। क्योंकि मैंने आपको बोला है जब आप, आप गड्डी लेके निकले हो, जब आप बोट लेके निकले हो, तो अब आपको ऑर्डर पूरा का पूरा समझ आ गया कि मुंबई, मुंबई के बाद Bab el Mandeb, Gulf of Aden, Bab el Mandeb, उसके बाद रेड सी, उसके बाद सुएज कैनाल, उसके बाद ब्लैक सी, और उसके बाद यहाँ पे आप आओगे तो एजियन सी, एजियन सी के बाद आप पहुंचे तो डेड्रिनाली स्ट्रेट, उसके बाद कहां पे पहुंच गए आप? मरमरा सी, मरमरा सी के बाद आप जैसे ही पहुंचोगे बॉस्पोरस स्ट्रेट, और उसके बाद हम काला सागर में हैं, ब्लैक सी में हम पहुंच गए। इतनी सारी चीजें अगर आपको याद हो गई और ये मैप आपको याद हो गया तो कॉन्ग्रेचुलेशन, आपने काफी सारी कॉम्प्लेक्सिटी वर्ल्ड मैप की कम कर ली। ये चीज इसलिए समझ नहीं आती क्योंकि एटलस में प्लॉटेड ही नहीं है, जो चीज एटलस में नहीं है वो हमें देखने को नहीं मिलती, लेकिन वो क्वेश्चन बना देती है, फिर हमारा दिमाग खिसक जाता है। तो इनको आपको बड़े अच्छे से याद रखना है और ये भी याद रखना है कि Turkey is the transcontinental country, country किन किन कॉन्टिनेंट्स में आती है, यूरोप में आती है और यहाँ से कुछ पार्ट एशिया में आता है। इस्तानबुल की पोजीशन भी आपको बड़े अच्छे से याद रखनी है। इस तरह से हमने आपके जो जितने भी स्टेट्स हैं वो सारी की सारी स्टेट्स हमने कवर कर ली। कॉन्ग्रेचुलेशन। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट डिवीजन की तरफ। जो आज का लेक्चर का टॉपिक है वो है पॉलिटिकल डिवीजन्स ऑफ एशिया। अब एशिया को कितने पॉलिटिकल डिवीजन में बांटा गया है, इससे पहले कुछ मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दूं कि मैं बीच में मैंने आपको माउंटेन्स क्यों नहीं कराए, मैंने एशिया की रिवर्स क्यों नहीं कराई, मैंने एशिया के अगर आप जाओगे तो जो लेक्स हैं उनको क्यों नहीं कराया, फिजिकल ज्योग्राफी को मैंने बीच में क्यों छोड़ दिया, पीछे ही क्यों छोड़ दिया, पहले मैं Political Map में क्यों आ गया। तो कारण सिंपल सा है, क्योंकि हम मैप में हम वो नहीं बनने की, हम मैप में कार्टोग्राफर बनने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। मतलब हमें खुद को कार्टोग्राफी बिल्कुल नहीं सीखनी, हमें क्या करना है, हमारे क्वेश्चंस को हैंडल करना है। हमारा मोटिव ये है कि अगर रात को 12 बजे भी upsc का पेपर हो, mppsc का पेपर हो, विदाउट रट्टा मारे आप मैप के सारे क्वेश्चन कर पाओ। तो जैसे मैं आपको मैप करा रहा हूं उसी थीम को फॉलो करते रहो, बिलीव मी लास्ट में सारी चीजें हो जाएंगी। और जो चीज ना हो आप मुझे कमेंट करके बताना, मैं वो चीजें भी आपको करवाऊंगा। आपके लगभग लगभग 99% मैपिंग के क्वेश्चन यहां से सॉल्व होंगे। और अब आपको पता भी चल रहा है कि हाँ सॉल्व होंगे, क्योंकि ये सारी की सारी चीजें आपने कहीं भी कहीं पे भी एक साथ नहीं देखी। इसलिए कहीं सारी चीजों को या तो लिखते जाइए, या तो एटलस में प्लॉट करते जाइए, या तो वर्ल्ड मैप को खरीद लीजिए और वर्ल्ड मैप में एक एक करके, जैसे मैंने स्ट्रेट बताया तो स्ट्रेट, दूसरा मैंने आपको गल्फ बताया तो गल्फ, तीसरा मैंने आपको मार्जिनल सी पढ़ाए तो मार्जिनल सी, आइलैंड मैंने पढ़ाए तो आइलैंड्स, इन सबका एक एक Political Map आप बनाओगे तो लगभग लगभग 10 से 12 पॉलिटिकल और फिजिकल मैप में आपका पूरा का पूरा कॉन्टिनेंट कवर हो जाएगा। और जब इनको आप रिवाइज कर लोगे तो इन सबको एक साथ याद रखना है, मतलब लास्ट में जब आप करोगे इन सबको कंबाइन कर दोगे तो आपका बन जाएगा एशिया। लेकिन आपको खिचड़ी नहीं बनानी, आपको क्या बनाना है, एशिया को ही बनाना है। चलिए अब हम करते हैं हमारे पॉलिटिकल डिवीजन को स्टार्ट। एशिया जो है ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है। इतना बड़ा कॉन्टिनेंट है कि हम इसको एक बार में स्टडी नहीं कर पाते, इसलिए हम क्या करते हैं, इसे पांच को जो सब पार्ट हैं या सब डिवीजन्स हैं उनमें डिवाइड कर देते हैं। ये सब डिवीजन्स सीधे के सीधे आपके आपको याद हो जाएंगे कौन कौन से सब डिवीजन्स होते हैं। तो सबसे पहले जैसे ही आप नॉर्थ में आप जाते हो, ये नॉर्थ में, तो ये नॉर्थ एशिया हो जाता है, क्लियर। जैसे ही आप नॉर्थ में गए तो नॉर्थ एशिया वाला स्टार्ट पार्ट आपका स्टार्ट हो गया। यहाँ पे ये पार्ट है, ये कौन सा पार्ट है आपका, नॉर्थ एशिया, क्लियर। एशिया के नॉर्थ में गए तो क्या हो गया आपका स्टार्ट, नॉर्थ एशिया स्टार्ट हो गया। एशिया के ईस्ट में गए तो ईस्ट में कौन हो गया, ईस्ट एशिया है, क्लियर। एशिया के साउथ में गए तो कौन सा एशिया हो गया आपका, साउथ एशिया हो गया। और एशिया के वेस्ट में गए तो यहां पे कौन सा हो गया आपका, वेस्ट एशिया हो गया। और इसी को हम इंक्लूड करके पढ़ेंगे साउथ वेस्ट एशिया और वेस्ट एशिया, ये दोनों के दोनों पार्ट में आपको एक साथ ही पढ़ाऊंगा। क्लियर। अब उसके बाद जैसे ही मैं गया तो इसके बाद ये जो बीच वाला पार्ट मेरा बच रहा है इसको हम क्या बोलते हैं, सेंट्रल एशिया। चार के बाद एक पांच वाला पार्ट और एक और पार्ट मैं अगर बताता हूं, अगर एक और डिवीजन में करने की कोशिश करूं तो मैं पहुंच जाता हूं साउथ वेस्ट एशिया की तरफ। कहीं पे भी पूछा नहीं जाएगा कि कितने डिवीजन्स में डिवाइड किया हुआ है, बिग नो, कहीं पे भी नहीं पूछा जाता। हम हमारी स्टडी के लिए हम इसको डिवाइड कर रहे हैं कि एक नॉर्थ एशिया होता है, ईस्ट एशिया होता है, साउथ एशिया होता है, west and south west Asia होता है, उसके बाद साउथ ईस्ट एशिया होता है और उसके बाद क्या होता है, सेंट्रल एशिया होता है। कई बार क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है कि साउथ वेस्ट एशियन कंट्रीज कौन सी हैं, नॉर्थ एशियन कंट्रीज कौन सी हैं, उन सबको मैं आपको डिटेल में पढ़ा रहा हूं, तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी, हमेशा बने रहना है आपको मेरे साथ। क्लियर, आपके ध्यान को नहीं भटकने देना है क्योंकि जो क्वेश्चन है वो सारे के सारे यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने बोल रहा था, एक करके यहाँ पे दिखा देता हूँ, यह है कौन सा, नॉर्थ एशिया। यहाँ पे आप गए तो ये पूरा क्या हो गया, ईस्ट एशिया। ये वाला पार्ट कौन सा हो गया, सेंट्रल एशिया। ये वाला पार्ट कौन सा हो गया, वेस्ट एशिया। यहाँ पे आप जाते तो ये हो गया साउथ एशिया एशिया और ये कौन सा हो गया आपका, साउथ ईस्ट एशिया हो गया। अब आइस को क्लोज कर लीजिए, चारों कोऑर्डिनेट को आपको अपने आप में इमेजिन करना है। जैसे ही आइस को क्लोज करोगे तो नॉर्थ की साइड जाओगे तो क्या है आपका, रशिया, तो नॉर्थ एशिया हो गया। ईस्ट की साइड जाओगे तो क्या है, Japan, South Korea, North Korea और चाइना, मंगोलिया। तो ये कौन सा हो गया आपका, ये वाला पार्ट ईस्ट एशिया। अब ईस्ट के बाद जैसे ही मैं साउथ में आता हूं तो इंडिया कहां पे आपके साउथ में है, तो साउथ एशिया। और साउथ एशिया और ईस्ट एशिया के बीच में क्या जाएगा, साउथ ईस्ट एशिया आ जाएगा, तो साउथ ईस्ट एशिया वाला पार्ट। अब इसका इंडिया के वेस्ट की तरफ जाएंगे तो वेस्ट एशिया स्टार्ट हो जाता है और इंडिया के नॉर्थ ईस्ट की तरफ हम जाने की कोशिश करेंगे या नॉर्थ की तरफ जाने की कोशिश करोगे तो सेंट्रल एशिया आ जाएगा। तो इस तरह से आपको टोटल डिवीजन आपके मिल गए। क्लियर, कितने डिवीजन मिले, चारों तरफ से आपको चार कोऑर्डिनेट मिल गए, बीच में सेंट्रल एशिया मिल गया और साउथ ईस्ट एशिया यहां पे मिल गया। आप चाहो तो इसको छह डिवीजन भी कर सकते हो। क्लियर, अब यहां पे एक एक डिवीजन को मैं आपको डिटेल में पढ़ा रहा हूं, कौन कौन सी कंट्री किस किस डिवीजन में आती है, एक बार अच्छे से देख लो और इसका स्क्रीनशॉट भी आप तुरंत के तुरंत ले लो अच्छी क्वालिटी करके। जी हाँ, मैं वर्ल्ड मैप का जो कैसे बनाते हैं, वर्ल्ड मैप और प्लस इंडिया का मैप दोनों आज आपको शाम को एक वीडियो अपलोड करूंगा, उसको मैं बताऊंगा। एक्चुअली मैं वर्ल्ड मैप यहाँ पे भी बता सकता हूँ, लेकिन आप हैंड ही नहीं पाओगे, मेरा हाथ जो है वो स्क्रीन पे चल रहा होगा, लैपटॉप की स्क्रीन पे, तो आप देख ही नहीं पाओगे। और हैंड मूवमेंट से हम क्या करते हैं, जो मैप बनाना है उसको सीखते हैं। तो उसको मुझे वीडियो, जो आपका पास वीडियो कैमरा है उससे बनाना पड़ेगा, तो मैं बोर्ड से क्या करूँगा, मैप बनाना आपको सिखाऊंगा। सारे के सारे पॉइंट्स होते हैं, टर्निंग पॉइंट्स होते हैं, उनको हम कैसे लेते हैं मैं आपको बताऊंगा। एक आसान सा मैप तुरंत आप बना दोगे, 10 सेकंड में वर्ल्ड का मैप बन जाएगा, लगभग लगभग 5 से 6 सेकंड में इंडिया का मैप आपका बन जाएगा, इससे ज्यादा नहीं लेगा। और अगर इससे कम टाइम करोगे तो मैप तो बनेगा, लेकिन वो आलू के पकौड़े के जैसा मैप आपका फैल जाएगा। खैर जो भी है, आप प्रैक्टिस करते रहोगे तो मैप बनता रहेगा, और कैसे बनेगा वो मैं आपको जरूर से जरूर आज ही मैं आपको सिखा दूंगा। तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी, मैं यहाँ पे हूँ, टेंशन आपको बिल्कुल नहीं लेनी। तो यहाँ पे आप देखोगे कि ये तो पूरा का पूरा एशिया का मैप है, इनकी सारी कंट्रीज में बता रहा हूँ, फिर एक एक करके सारे डिवीजन को मुझे आपको डिटेल में पढ़ाना है। नॉर्थ की साइड आप जाते हो तो नॉर्थ नॉर्थ रशिया में अकेला कौन सा आता है, रशिया नाम की कंट्री आती है। ईस्ट एशिया की तरफ आप गए तो ईस्ट एशिया में कौन सी कंट्री मेरी आ रही है, ईस्ट एशिया में मंगोलिया आती है, दूसरा चाइना आती है, North Korea and South Korea मतलब कोरियाज आते हैं, और जापान नाम की कंट्री यहाँ पे आती है। ये सारी की सारी ईस्ट एशियन कंट्री कहलाती हैं। साउथ एशिया में अगर आए तो हमारा भाई पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव्स, ये सारी की सारी साउथ एशियन कंट्री हैं। और इसी के बीच में जैसे ही आप आए तो ये कंट्रीज जो आपको दिख रही हैं ये कौन सी हैं, जो यहाँ पे ईस्ट पे पहुंच गए, यहाँ पे साउथ, तो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज यहाँ पे। तो ये एक जनरल सा मैप बना लो दिमाग में। उसके बाद ये पूरा का पूरा एरिया जो है रशिया के साउथ वाला एरिया, यहाँ पे ईस्ट के जो आपका ईस्टर्न रशिया, इसके वेस्ट वाला एशिया, सदर्न रशिया का नॉर्थ वाला पार्ट, ये पूरा का पूरा पार्ट क्या कहलाता है, सेंट्रल एशिया कहलाता है। याद रखना अफगानिस्तान भी सेंट्रल एशिया में ही आता है। काफी सारी जो बुक्स हैं वो क्या कर देती हैं, इसको साउथ एशिया में डाल देती हैं। बिग नो, अफगानिस्तान कहां पे आता है आपका, सेंट्रल एशिया में। अब इस सेंट्रल एशिया के वेस्ट में आप जाके देखोगे Iran, Iraq, Syria, Lebanon, Jordan, Oman, ये Saudi Arabia, Oman, Yemen, UAE, ये सारे के सारे पार्ट कहां पे आते हैं, ये पूरा का पूरा पार्ट वेस्ट एशिया में आता है। तो मैं क्लियर कर रहा हूं, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। डिफरेंट कलर थीम है और ये हर एक कलर थीम जो आपके पास है ये अलग अलग चीजों को शो कर रही है। बस स्क्रीनशॉट तब लेना जब यहाँ पे हमारा भारत पूरा हो जाए। ये मैंने वर्ल्ड मैप से उठाया हुआ है, इसको भारत को पूरा कर लो। अब जाके आप स्क्रीनशॉट ले लो बड़े अच्छे धूमधाम से, और east west north south, south east Asia, central Asia में पूरे एशिया को डिवाइड कर देना है। अब जल्दी से मैं आपको पढ़ाने वाला हूं कि जो नदन आपके पास एशिया, नॉर्थ एशिया की तरफ हम जा रहे हैं, नॉर्थ एशिया को हम डिटेल में पढ़ रहे हैं। अगर आपको कोई डाउट है तो जल्दी से आप कमेंट करके बताओ, अदरवाइज पॉलिटिकल डिवीजन जो अभी मैंने बताई ये सब तो अभी झांकी है और सारे के सारे डिटेल में अभी जो देश हैं वो सारे के सारे देश अभी बाकी हैं। तो झांकी आपने देख ली, अब बाकी भी देख लो। अब बड़े अच्छे से सुन रहे हो तो अच्छे से सुनो ताकि सारी चीज़ें तुरंत के तुरंत आपको याद हो जाएं। तो जैसे नॉर्थ में गए तो रशिया, रशिया के बारे में महाभारत आपको पता है कि ये वर्ल्ड की सबसे बड़ी कंट्री है, largest country of the world. कौन सी कंट्री आपकी लार्जेस्ट कंट्री है, किसके टर्म में, अगर हम किसके टर्म की बात करते हैं, एरिया के टर्म्स की हम बात करते हैं, तो Russia is the largest country of the world. कुछ इस तरह से अगर आप जाके देखोगे तो ये जो रशिया है ये रशिया यूरोप कॉन्टिनेंट में फैला हुआ है और दूसरी साइड एशिया कॉन्टिनेंट में फैला हुआ है। ऐसी कंट्री है जो दो कॉन्टिनेंट में फैली हुई है। क्लियर? तो ये भी कौन सी कंट्री होगी आपकी, ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री। जैसे टर्की मैंने आपको बताया था, ये टर्की, वैसे ही आप अगर बात करोगे यहाँ पे तो ये भी आपका क्या हो गया, ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री हो गई। यहां पे सेकंड नंबर पे सबसे ज्यादा टाइम जोन्स हैं। सबसे ज्यादा टाइम जोन्स कहां पे हैं, फ्रांस में हैं, और यहां पे कितनी है, ग्यारह, और फ्रांस में कितनी होती हैं, बारह। मोस्ट इंपोर्टेंट रट्टा मार लेना कि फ्रांस में टोटल टाइम जोन है मैक्सिमम, वर्ल्ड में सबसे ज्यादा टाइम जोन कहां पे पाई जाती हैं, समय क्षेत्र कहां पे पाए जाते हैं, वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं फ्रांस में, और उसके बाद पाए जाते हैं रशिया। इतना लंबा ज्योग्राफिकल एरिया है ना इसका कि इसमें 11 टाइम जोन्स इनको बनाने की जरूरत पड़ गई। दो कॉन्टिनेंट की कंट्री हो गई, सबसे बड़ी कंट्री एरिया वाइज हो गई, क्लियर। उसके बाद 11 टाइम जोन वाली कंट्री हो गई। नॉर्थ की अगर हम बात करते हैं, और रशिया में इस साइड याद रखना एक अच्छी बात जो है वो है ईस्टर्न साइड आप जाओगे तो ईस्टर्न साइड जो पॉपुलेशन है वो बहुत कम रहती है। सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कहाँ पे रहती है आपकी? वेस्टर्न साइड में या यूरोपियन साइड में रहती है। यूरोपियन रशिया में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन रहा करती है, लेकिन सबसे ज़्यादा रिसोर्सेज रशिया के कहाँ पे मिलते हैं? ईस्टर्न साइड में मिलते हैं, इसलिए ईस्टर्न साइड इनके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे यूराल माउंटेन्स हैं, कुछ इस तरह से आप देखोगे ये यूराल माउंटेन्स हैं। यूराल माउंटेन के वेस्ट वाला एशिया जो आपके पास एशिया कहलाता है और ईस्ट वाला यूरोप कहलाता है। और यहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादा, ईस्ट में पॉपुलेशन ज़्यादा रहती है और यहाँ पे मिनरल रिसोर्सेज ज़्यादा रहते हैं, इसको आपको याद रखना है। अब हम पढ़ते हैं रशिया के बारे में, एज अ कंट्री हम पढ़ेंगे रशिया के बारे में। जैसे आप रशिया के बारे में पढ़ोगे तो शुरुआत में जो रशिया एक कंट्री नहीं हुआ करती थी, शुरुआत में, शुरुआती दौर की बात करोगे 1991 से पहले की अगर हम बात करते हैं तो 1991 से पहले रशिया एक यूएसएसआर नाम का एक ग्रुप कहलाता था। क्या कहलाता था? यूएसएसआर। कई बार न्यूज़पेपर में आपने टर्म सुना होगा, I can bet अगर आप preparation 2 या 3 महीने से कर रहे हो तो यूएसएसआर नाम का टर्म आपने सुना होगा, लेकिन आपको कभी समझ नहीं आया होगा कि ये यूएसएसआर बला कौन सी है। और समझ आता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आता तो आज आप गांठ बांध लो। क्या होता है कि जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो जाता है, जब आपका फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ, जो 1919 के बाद फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद क्या हुआ, रशिया में क्राइसिस आ गई। और जब रशिया में क्राइसिस आई तो 1919 के टाइम पे रशिया में रेवोल्यूशन हुई। इस रेवोल्यूशन को हम बोल्शेविक रेवोल्यूशन कहते हैं। इस रेवोल्यूशन के बाद रशिया ने क्या किया, सारे के सारे इसके चारों तरफ का जितना एरिया था इस पूरे के पूरे एरिया को इन्होंने कर लिया कवर। और इस पूरे के पूरे एरिया को कवर करने के बाद इन्होंने क्या बना दिया, United Union of Soviet Socialist Republic बना दिया। क्लियर, यूएसएसआर बना दिया। मतलब ये काफी सारे जो आपके पास कंट्रीज हैं उनका ग्रुप हुआ करता था। ये पूरा का पूरा एरिया इन्होंने क्या कर दिया, सोवियत डिक्लेयर कर दिया। जैसे आपको पता होगा कि सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो आपके पास दो ऑर्डर चल रहे थे, एक तो कैपिटलिज्म चल रहा था, मतलब जो ओनरशिप किसके हाथ में होनी चाहिए, प्राइवेट लोगों के हाथ में, और एक सोवियत मॉडल चल रहा था जो ये बोल रहा था कि कलेक्टिव ओनरशिप है, सरकार के पास सब हो और सरकार सबका भला करे। तो जो सोवियत है वो किस पे चल रहा था, गवर्नमेंट वाली पॉलिसी पे चल रहा था। और जो कैपिटलिस्ट हैं, जो यूएसए है, वो किसके पास चल रहा था, ये कैपिटलिस्ट वाली आइडियोलॉजी पे चल रहा था। तो कैपिटलिस्ट वाली आइडियोलॉजी कहीं ना कहीं आगे निकल रही थी, इसलिए इन लोगों ने एक ग्रुप बनाया। इस ग्रुप को हम क्या बोलते हैं, यूएसएसआर बोलते हैं। अगर इस यूएसएसआर ग्रुप का जो आपके पास ये नाम ही यहाँ पे याद रख लोगे Union of Soviet Socialist Republic. मतलब सोशलिस्ट इकोनॉमी को फॉलो करने वाले लोगों का जो यूनियन है वो क्या कहलाता है, यूएसएसआर कहलाता है। क्लियर। अब उसके बाद आप बात करोगे कि सर यूएसएसआर जो बना था उसका बाद में क्या हुआ, तो बाद में 1991 में इन सबका तलाक हो गया। 1991 ये बना कब था, 1922 में इसका फॉर्मेशन हुआ था। उसके बाद 1991 में क्या हो गया, इसका तलाक हो गया। 1991 में इसका जो पूरा का पूरा मांजरा है वो पूरा का पूरा मांजरा खत्म हो गया। अब कितने कंट्रीज बने थे इसको बनाने के बाद, उन कंट्रीज की अगर हम बात कर लेते हैं कि कौन कौन सी कंट्रीज जो आपके पास हैं ये कंट्रीज बनी हुई थी, <clears throat> उन कंट्रीज को एक बार हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे टोटल 15 डिसइंटीग्रेट कंट्री बनी हुई थी, 15 कंट्रीज। आप सोच रहे हो कि प्रेजेंट में 15 कंट्री, अब मैं सारे के सारे एशिया की कंट्री बताऊंगा तो सारी कंट्री तो यहीं पे आ गई। कौन कौन सी कंट्री है एक एक करके हम बात कर लेते हैं। फर्स्ट कंट्री यहाँ पे अर्मीनिया है, दूसरी कंट्री की बात करते हैं तो यहाँ पे आप जाओगे अजरबैजान है, तीसरी कंट्री की अगर हम बात करते हैं, थर्ड कंट्री जो आपके पास है वो थर्ड कंट्री यहाँ पे आओगे, ये वाला एरिया है, ये बेलारूस है। फोर्थ कंट्री की हम बात करते हैं तो एस्टोनिया है, उसके बाद आपके पास लताविया, लिथुआनिया, उसके बाद अगर आप आओगे तो कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, ये सारे के सारे जो तान है ये सारी की सारी कंट्रीज बन गई। मतलब डिसइंटीग्रेशन हो गया 1919 के बाद। अगर आपको क्यों हुआ अगर ये सारा चीज़ें जानना चाहते हो तो मैं आपको 5 ईयर प्लान पढ़ाऊंगा इकोनॉमी में, उसमें सारी की सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। लेकिन अभी आपको स्क्रीनशॉट लेके ये क्लियर करके रखना है कि डिसइंटीग्रेट्स ऑफ यूएसएसआर कंट्रीज कौन सी हैं। ये 15 की 15 कंट्रीज क्या हैं, यूएसएसआर के डिसइंटीग्रेशन से बनी हुई थी। पहले रशिया इतना बड़ा हुआ करता था, आज 15 कंट्रीज में टूट गया, उसके बाद भी ये सबसे बड़ी कंट्री है। तो अब आप याद रख सकते हो कि ये पहले कितना बड़ा हुआ करता होगा। अच्छा, टाइम जोन के क्वेश्चन मैं आपको क्लियर कर दूं। एक्चुअली टाइम जोन का जो क्वेश्चन अगर आप करना चाहते हो तो आपको टाइम जोन पूरा पढ़ना पड़ेगा। टाइम जोन कितनी होती है और वो टॉपिक कहाँ पे होता है, लॉन्गिट्यूड जो होता है और लैटिट्यूड का टॉपिक होता है, उसकी मैं एक अलग से सेपरेट मैपिंग वीडियो बनाऊंगा कि लॉन्गिट्यूड्स में कौन-कौन सी कंट्री आती हैं, लैटिट्यूड्स में कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट कंट्री आती हैं और टाइम कैलकुलेशन कैसे किया जाता है, वो सेपरेट वीडियो। अगर हमने वो बना दिया तो हम रशिया से भटक जाएंगे, रायता फैल जाएगा, और एक बार रायता फैल गया तो फिर अगली बार आप मुझे यहाँ पे सूरत नहीं दिखाओगे, बोलोगे सर पका देते हैं। तो जो टॉपिक्स हैं उनको एक साथ लेके चलो। अभी आप एशिया कर लो पहले, और टाइम जोन वाला मैप मैं फिर से शेड्यूल करूंगा आप सबके लिए, बिल्कुल टेंशन मत लो। टाइम जो होता है उसमें लॉन्गिट्यूड्स और लैटिट्यूड वाली जब हम मैपिंग करेंगे उस मैपिंग में मैं आपको सारी टाइम जोन का जो कैलकुलेशन भी बताऊंगा और कौन कौन सी कंट्री में कहां पे टाइम जोन है। बस अभी इतना याद रख लो कि जो सबसे ज्यादा टाइम जोन्स हैं वो कहां पे हैं, फ्रांस में हैं 12, रशिया में कितनी है 11, ये आपको याद रखना है। और इंडिया में कितनी टाइम जोन है, सिर्फ एक ही टाइम जोन है, इतना बस याद रख लो फिलहाल के लिए। बाकी जब मैपिंग होगी मैं आपको सारी की सारी चीजें क्लियर करा दूंगा। क्लियर है? अब हम यहां पे चलते हैं रशिया के Political Map को मैं आपको बता देता हूं। Political Map Of Russia, जो रशिया इतना बड़ा है इसको हमने काफी सारी प्रोविजन जो प्रोविंस होती है उसमें डिवाइड कर दिया। एक को हम बोलते हैं फार ईस्ट बोलते हैं, दूसरे को हम बोलते हैं साइबेरिया, तीसरे को हम बोलते हैं यूराल, चौथे को हम बोलते हैं नॉर्थ वेस्ट रशिया, क्योंकि यहाँ पे सेंट्रल हो गया तो ये नॉर्थ और वेस्ट। उसके बाद यहाँ पे अगर आप जाओगे तो यहाँ पे वोल्गा प्रोविंस होती है, यहाँ पे मॉस्को प्रोविंस है, ये सेंट पीटरबर्ग्स है, और यहाँ पे आप आओगे तो ये कौन सा है, सदर्न रशिया है। क्या आपको ये सारी चीजें याद रखनी है? बिग नो आपको याद नहीं रखनी, आपको याद क्या रखना है वो याद रख लो। साइबेरिया हमेशा पूछा जाता है कि साइबेरिया कहाँ पे है, तो ये कौन सा है जो एशिया, यहाँ पे यूराल माउंटेन्स हैं, इन यूराल माउंटेन के ईस्ट में एशिया का रशिया वाला जो पार्ट है वो क्या कहलाता है, साइबेरिया कहलाता है। इसे हम कोल्ड पोल भी बोलते हैं। यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा सर्दी पाई जाती है, एस्किमो नाम के ट्राइब्स यहाँ पे पाए जाते हैं, इग्लू नाम के घर ये बनाते हैं, बड़े अच्छे ब्यूटीफुल से घर होते हैं। क्लियर। तो यहाँ पे आप जाके देखोगे साइबेरिया याद रखना है, फार ईस्ट रीजन आपको याद रखना है कि नहीं रखना वो आपकी ऑटोनॉमी है। तो ये सारी की सारी प्रोविंस आपको याद रखनी है। और कैपिटल क्या है इसकी, मॉस्को है। अब उसके बाद आपको क्या याद रखना है वो मैं आपको बताता हूं कि यहां पे ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवे चलती है। ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवे का मतलब क्या है कि कॉन्टिनेंट के एक छोर को दूसरे छोर से मिला दे, उसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवे बोलते हैं। कहां से? ट्रांस सिटी रेलवे क्या होती है, सिटी के एक कोने से दूसरे कोने से मिलाए तो वो ट्रांस सिटी रेलवे होती है। तो एक कॉन्टिनेंट के छोर से दूसरे कॉन्टिनेंट के छोर को मिला दे वो क्या होती है, ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवे। अब ये ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवे कहां से कहां तक चलती है वो मोस्ट इंपोर्टेंट है। यहां पे एक सिटी है व्लादिवोस्टॉक नाम की सिटी, मेरे जो फोटो आ रहा है उसके कारण आपको कैमरा में वीडियो आ रहा है उसका आपको दिख नहीं रही होगी, तो यहाँ पे देख लेना वोली व्लादिवोस्टॉक नाम की सिटी है, वहां से ये सीधी की सीधी जाती है फार ईस्ट, उसके बाद साइबेरिया, साइबेरिया, साइबेरिया के बाद यूराल, यूराल के बाद वोल्गा, वोल्गा के बाद मॉस्को पहुंचती है और मॉस्को के बाद सेंट पीटरबर्ग तक पहुंचती है। तो आपको क्या याद रखना है कि जो ट्रांस साइबेरियन रेलवे जिसे हम कहते हैं ये वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट रेलवे है और ये कौन कौन से टर्मिनल्स के बीच में ऑपरेट करती है, तो ये व्लादिवोस्टॉक, क्लियर, ये व्लादिवोस्टॉक ईस्ट में है, क्लियर, वहां से लेके सेंट पीटरबर्ग्स के लिए ऑपरेट करती है। ये वर्ल्ड की सबसे लॉन्गेस्ट रेलवे रूट है। अगर आप इसमें ट्रेवल करना चाहते हो तो कोरोना वुहान वायरस के बाद मजे से ट्रेवल करना, खूब कमाओ और खूब वर्ल्ड में घूमो, इसलिए मैं आपको वर्ल्ड मैप अभी घुमा रहा हूं ताकि अच्छी अच्छी चीजें आप कर पाओ। यहां से सोना, तीन चार दिन सोते रहना, तब जाके आप सेंट पीटरबर्ग्स पहुंच पाओगे। इतना लंबा जो ट्रेन रूट है यहाँ पे होता है। अब उसके बाद कुछ चीजें और आप देख लो फिजिकल मैप में, और मैं आपको ले जाता हूं। Political Map I think आपको समझ आ गया होगा। Political Map में क्या है, अगर आप यहां पे देखोगे ये सारी की सारी प्रोविंस हैं वर्ल्ड की सबसे बड़ी कंट्री की। उसके बाद फिजिकल मैप में देखोगे तो ऑलरेडी मैंने आपको बोला था कि रशिया के नॉर्थ में क्या है, आर्कटिक ओशियन है।
आर्कटिक ओशियन में मैंने काफ़ी सारी वाटर बॉडीज ऑलरेडी मैंने आपको बताई थी, पुरानी वाली ही वाटर बॉडी आप याद रख लो जो जो पहले आपने करी थी, वही लापतेव सी यहाँ पे था, क्लियर। यहाँ पे अगर आप जाओगे तो कारा सी आपके पास था, बेरेंट सी था, ये सारे के सारे सी आपको याद रखने। और एडिशनली क्या याद रखना है, ये जो एरिया है यहाँ से यूराल माउंटेन्स हैं, इन यूराल माउंटेन के ईस्ट में एशिया होता है और यहाँ पे यूरोप स्टार्ट हो जाता है, ये याद रख लेना। और यहाँ पे एक है व्हाइट सी है, क्लियर, और यहाँ पे क्या है, बाल्टिक सी है। दोनों सी याद रखना, यूरोप के मैप में हम फिर से कवर करेंगे, वो आपको याद रखना है। लेकिन चूंकि मैं सेंट्रल एशिया यहाँ पे रशिया पढ़ा रहा था, इसलिए मैं आपको सारी चीजें एक साथ ही पढ़ा देता हूं ताकि रशिया भी यहाँ पे कवर हो जाए। तो यहाँ पे अगर देखोगे कि सर माउंटेन्स कौन कौन से याद रखने हैं रशिया में, दो माउंटेन्स। सबसे पहला माउंटेन है यूराल माउंटेन, ये एशिया और यूरोप को सेपरेट करता है। ओल्ड फोल्ड माउंटेन है पहला, और दूसरा यहाँ पे यतेनबर्ग जो आपके पास सिटी है, यूराल माउंटेन्स में क्या पाया जाता है, आयरन रिजर्व्स पाए जाते हैं, और इसके साउथ में यूरेनियम रिजर्व भी पाए जाते हैं। आयरन और यूरेनियम रिजर्व्स के लिए पॉपुलर है। और यहाँ पे अगर आओगे तो यतेनबर्ग नाम की सिटी है, ये आयरन ओर इंडस्ट्री के नाम से भी जानी जाती है। उसका दूसरा माउंटेन कौन सा याद रखना है, मोस्ट जो आपको दिख रहा है वर्खोयांस्क माउंटेन, ये आपको याद रखने हैं। यहाँ पे वर्ल्ड का सबसे कम टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया था, इसलिए इसे हम third pole of the world भी बोलते हैं। Clear, third pole of the world किसको बोलते हो, वर्खोयांस्क को बोलते हो। वर्ल्ड का सबसे कम टेम्परेचर यहीं पे रिकॉर्ड किया गया है। क्लियर, इतना आपने याद रख लिया। अब उसके बाद आप बोलोगे सर कुछ पेनिनसुला बताइए, रशिया के फिजिकल मैप में कौन कौन से पेनिनसुला याद रखने हैं। तो यहाँ पे अगर आप जाओगे तो ये वाला जो पेनिनसुला यूरोप साइड में दिख रहा है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, कोला पेनिनसुला बोलते हैं। आपकी एटलस में नहीं लिखा हुआ, जाके लिख दीजिए। ये जो आपके पास एरिया है, यहाँ पे आपको नॉर्वे दिख रहा है, स्वीडन दिख रहा है, फिनलैंड दिख रहा है। फिनलैंड के बाद यहाँ पे पहुंचोगे जो रशिया है वहां पे कोला पेनिनसुला दिख गया होगा। उस कोला पेनिनसुला के बाद जैसे ही आप जाओगे तो यहाँ पे जो पेनिनसुला आपको दिख रहा है इसको हम क्या बोलते हैं, चुक्ची पेनिनसुला बोलते हैं। कौन सा पेनिनसुला बोलते हैं, चुक्ची पेनिनसुला बोलते हैं। और उसके बाद यहां पे पहुंचते हो तो ये जो पेनिनसुला है ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये क्या कहलाता है, कामचटका पेनिनसुला। कल भी मैंने आपको पढ़ाया था। तो रशिया में तीन पेनिनसुला, दो माउंटेन्स आपको बड़े धूम धड़ाके से याद रखने हैं। कौन कौन से माउंटेन्स याद रखने थे, वो कौन कौन से हो गए, एक तो यूराल माउंटेन हो गया, दूसरा यहाँ पे वर्खोयांस्क माउंटेन हो गया, तीन पेनिनसुला कोला पेनिनसुला हो गया, दूसरा यहाँ पे आप आए चुक्ची पेनिनसुला, ये वाला जो पेनिनसुला है चुक्ची पेनिनसुला है, और ये कामचटका पेनिनसुला है। इसके बाद कुरिल आइलैंड, उसके बाद जापान। मैंने आपको ये सारी चीजें बताई थी। सखालिन आइलैंड याद रखने हैं क्योंकि यहाँ पे इंडिया ऑयल एक्सप्लोरेशन कर रहा है। रशिया और इंडिया इन दोनों की पार्टनरशिप बड़ी अच्छी जमती है बहुत पहले से। क्यों? क्योंकि हमारी प्रियम्बल भी हमें क्या बनाती है, सोशलिस्ट बनाती है। और ये क्या था, यूएसएसआर था, ये भी कहीं ना कहीं सोशलिस्ट था। हम दोनों की आइडियोलॉजी मैच करती हैं और जब आइडियोलॉजी मैच करती हैं तो हम क्या बन जाते हैं, रिलेशनशिप में आ जाते हैं। हमारा रिलेशन बहुत पहले से चल रहा है जो कि वर्ल्ड रिलेशन में आप समझोगे, और अगर ये सारी चीज़ें आप समझ जाओगे तो वर्ल्ड रिलेशन भी आपको कहीं ना कहीं समझ आने लगेंगे। शायद आपने ब्रह्मोस नाम की मिसाइल का नाम सुना होगा। अब उस ब्रह्मोस नाम की मिसाइल का नाम ब्रह्मोस क्यों है? क्योंकि जो मॉस्को है यहाँ पे मॉस्कोवा नाम की रिवर फ्लो करती है। कौन सी रिवर फ्लो करती है? मॉस्कोवा नाम की रिवर फ्लो करती है। और इंडिया में ब्रह्मपुत्र रिवर फ्लो करती है, तो नाम क्या हो गया? ब्रह्मोस इसका नाम हो गया। तो ये काफी सारी आपकी कलेक्टिव टाइज हैं, इन सारी टाइज को याद रखना। और एक और अच्छी बात फिजिकल मैप में आप याद रखोगे कि जब सर्दियों का टाइम आता है तो यहाँ पे काफ़ी सारी रिवर्स हैं। पहले रिवर्स समझ लो कौन कौन सी रिवर्स हैं। यहाँ पे अगर आप आओगे तो जो जो यूरोप कॉन्टिनेंट है वहाँ की सबसे बड़ी रिवर मिल जाएगी वो। यहाँ पे आप आओगे तो यहाँ पे वोल्गा रिवर। दूसरी रिवर यहाँ पे मोस्ट इंपोर्टेंट है यूराल रिवर। कौन कौन सी रिवर है? वोल्गा रिवर, यूराल रिवर, ये दोनों यूरोप में। एशिया में कौन सी रिवर है? यहाँ पे उब रिवर की बात करोगे ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। इसके बाद एक और रिवर की बात करोगे यहाँ पे येनेसी नाम की रिवर यहाँ पे आपको दिखेगी, येनेसी नाम की रिवर यहाँ पे आप आओगे, कहाँ पे चली गई <clears throat> ये, सॉरी, ये लीना नाम की रिवर आपको दिख रही है। और यहीं पे आप जाओगे तो यहीं पे एक छोटी सी रिवर, ये जो येनेसी यहाँ पे ट्रैक करते नीचे लेके आओगे, ये है आपकी येनेसी रिवर। तो ये तीनों रिवर आपको याद रखनी है, ओब, येनेसी, लीना, ये तीनों रिवर याद रखनी है। और एक और रिवर रशिया में याद रखनी है, यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे अमूर रिवर आपको देखने को मिलेगी, अमूर। तो चार पांच रिवर रशिया में कौन कौन सी है, ईस्ट टू वेस्ट रट्टा मान लो तुरंत के तुरंत। सबसे पहली कौन सी हो गई? यूराल रिवर। दूसरी कौन सी, यहाँ सॉरी, सबसे पहली आप यहाँ पे पहुंचे तो वोल्गा रिवर, वोल्गा के बाद यूराल रिवर, यूराल रिवर के बाद ओब रिवर, ओब रिवर के बाद पहुंच गए तो येनेसी रिवर, येनेसी रिवर के बाद लीना रिवर, और लीना रिवर के बाद आप यहाँ पे पहुंचे तो अमूर रिवर। ये वेस्ट टू ईस्ट आपको रट्टा मार लेना है। तो इनमें से जो आपकी ओब रिवर है, येनेसी रिवर है और लीना रिवर है, ये कहां पे फ्लो करती हैं? आर्कटिक ओशियन में फ्लो करती हैं। कहां पे फ्लो करती हैं? नॉर्थ साइड आर्कटिक ओशियन में। और यहां पे जो रिवर आपके पास है अमूर रिवर, ये रशिया की और चाइना की बाउंड्री को बनाता है। किसकी बाउंड्री को बनाता है? रशिया और चाइना की बाउंड्री को बनाता है। बड़े अच्छे से आपने याद रख लिया। तो ये रिवर मोस्ट इंपोर्टेंट। और बाकी ये जो तीन रिवर हैं, सर्दियों के टाइम पे इनका माउथ हो जाता है फ्रोजन, उसकी वजह से ये पूरा का पूरा एरिया मार्शी एरिया बन जाता है। इसकी वजह से साइबेरिया में natural gas C H four methane सबसे ज्यादा पाई जाती है। तो ऑल एंड ऑल अगर मैं नॉर्थ पार्ट को सबमिट करने की कोशिश करूं तो मैंने आपको क्या पढ़ाया, कुछ पेनिनसुलास पढ़ाए, वाटर बॉडीज ऑलरेडी मैंने पढ़ा दी थी, स्ट्रेट्स मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दी थी, इसलिए मैंने रिपीट नहीं करी, उनको आपको ऐड कर लेना है, ऐड ऑन कर लेना है। रिवर्स मैंने पढ़ाई, एक तो वोल्गा मैंने आपको पढ़ाई, यूरोप की सबसे बड़ी, यूराल रिवर पढ़ाई, ओब रिवर पढ़ाई, येनेसी रिवर पढ़ाई, लीना रिवर मैंने आपको पढ़ाई और अमूर रिवर पढ़ाई। इनको ईस्ट टू वेस्ट आपको बड़े अच्छे से याद रखना है। साइबेरिया मार्सीलैंड क्यों है, कारण क्या है? क्योंकि जब यहाँ पे आपकी इनके माउथ में बर्फ़ जम जाती है। बर्फ़ जमने के बाद यहाँ पे क्या हो जाता है, जो जो नीचे वाला पार्ट है, डाउन स्टेट आपके पास होते हैं, यहाँ पे पानी भर जाता है। जब पानी भर जाता है तो यहाँ की चीज़ें सड़ने लगती हैं, सी एच फोर आ जाती है, और जब सी एच फोर आ जाती है तो ये पूरा का पूरा एरिया कैसा बन जाता है आपका, मार्शी गैस वाला एरिया बन जाता है। तो इतनी सारी चीज़ें आपको याद हो गई। अच्छा, आपका एक क्वेश्चन है कि सर गूगल मैप पे कश्मीर को भारत के साथ क्यों नहीं दिखाया जाता? एक बड़ा सा इंटरेस्टिंग आंसर है, शायद मैं शायद ही आपको किसी को पता हो। एक्चुअली गूगल इज, जो गूगल एक कंपनी है वो गूगल कंपनी इंडिया की नहीं है। आउट ऑफ कंटेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दे रहा हूँ, मैप से इसका कोई संबंध नहीं है, लेकिन आपको ये क्वेश्चन जानना चाहिए, इसका आंसर बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आपके जहन में ये क्वेश्चन आया तो। गूगल कंपनी है वो आपको पता होगा, इसका बेस कहाँ पे है, इसका बेस है यूएसए में, और ये कंपनी सारी कंट्रीज में अपना व्यापार करती है, सारी की सारी कंट्रीज हैं लगभग, अधिकतर कुछ कंट्रीज में इसको बैन करके रखा है, जैसे चाइना नाम की कंट्री है उसमें कहीं ना कहीं कुछ कुछ पार्ट हैं उसके बैन करके रखें, वैसे चाइना में भी ये व्यापार करती है। अब जैसे ही कोई भी कंट्री कहीं पे भी व्यापार कर, ये कोई भी कंपनी कहीं पे भी व्यापार करेगी तो उसको डोमेस्टिक लॉस को फॉलो करना होता है। किन लॉस को फॉलो करना होता है? डोमेस्टिक लॉस को फॉलो करना होता है। इसलिए गूगल जब इंडिया में इंडिया का मैप बनाती है, अधिकतर हम हर जगह पे गूगल मैप ही शो करते हैं, स्क्रीनशॉट जितने भी आप देख रहे हो सारे गूगल मैप के मैप ही हैं। तो जब आप इंडिया में गूगल मैप खोलोगे तो जम्मू एंड कश्मीर को इंडिया का पार्ट ही दिखाएंगे, 110% कहीं पे भी जाके देख लो। अगर यही पाकिस्तान वाला यूजर खोल रहा होगा तो पाकिस्तान वाले यूजर को अगर ये मैप दिखा दिया तो वो कहीं वो मौका मौका टाइप में टीवी फोड़ देता है, ऐसे मोबाइल तो ना फोड़ देगा, क्यों, कश्मीर तो उसके हाथ से चला गया। और अगर ऐसा हो गया तो तुरंत वो लोग क्या डिमांड करेंगे कि पाकिस्तान में गूगल को बैन कर दो। तो यहाँ पे गूगल एक चाल खेलता है, चाल क्या होती है, कस्टमाइज कर देता है कंट्री के हिसाब से। पाकिस्तान में जब आप जम्मू एंड कश्मीर का मैप देखोगे तो पाकिस्तान में क्या दिखेगा, जम्मू एंड कश्मीर किसका पार्ट दिखेगा, वो जम्मू एंड कश्मीर का कुछ पार्ट है वो कहां पे चला जाएगा, पाकिस्तान के पास। ऐसे ही चाइना के जो डिस्प्यूटेड पार्ट हैं वो कहां पे, चाइना को चाइना में दिखाई देंगे, इंडिया वालों को इंडिया में दिखाई देंगे। और जबकि गूगल को पता है कि वो चाइना वालों को भी मूर्ख बना रहा है, इंडिया वालों को भी मूर्ख मूर्ख बना रहा है, इंडिया को भी मूर्ख बना रहा है और पाकिस्तान को भी मूर्ख बना रहा है, दोनों को सेल्फ सेटिस्फैक्शन वाली बातें दे रहा है। तो इस तरह से गूगल मैप तैयार किए जाते हैं। ये क्या होते हैं, असेसमेंट होते हैं, आपकी जो डोमेस्टिक पॉलिसीज हैं उसकी वजह से तैयार किए जाते हैं। और जब हम गूगल मैप के स्क्रीनशॉट लेके यहाँ पे मैप्स को हम बनाते हैं तो अपने आप क्या हो जाता है आपका, ये सारे के सारे मैप में जम्मू एंड कश्मीर आपका हिस्सा कहीं ना कहीं दिखाई नहीं देता। तो ये इसका एग्जैक्ट आंसर है। और अगर आप जाके गूगल मैप को, कार्डियोलॉजी को रियल में समझोगे, काफ़ी सारे गूगल मैप के वीडियोस पड़े हुए हैं, ये डिस्प्यूटेड रीजन को या तो शो ही नहीं करते। जैसे अगर आपने देखा होगा, एक तो लिपू लेक वाला पार्ट है और दूसरा काला पानी वाला पार्ट है। आजकल नेपाल ने क्या कर दिया, आपने क्लेम कर दिया है, इंडिया क्लेम करता है। कुछ टाइम बाद देखोगे नेपालीज जब मैप देखेंगे तो लीपू लेक और काला जो काला पानी है वो नेपाल को दिखाई देंगे नेपाल में, और इंडिया वालों को इंडिया में दिखाई देंगे। इस तरह से गूगल आपको मूर्ख बना रहा है, मुझे भी बना रहा है, और हम बड़े अच्छे से मूर्ख बन भी रहे हैं, लेकिन हम कुछ कर भी नहीं सकते क्योंकि प्रेजेंट में फ्रीली और वाइडली एसेसेबल मैप किसके होते हैं, गूगल के ही होते हैं। ये आपका राइट आंसर है। अब हम चलते हैं हमारे, अगर आपने ये सारी की सारी चीजें जान ली हैं, रशिया के बारे में सारी चीजें आपको पता चल गई हैं, बस लास्ट फैक्ट और पता कर लो कि वर्ल्ड में सबसे ज्यादा बाउंड्री किस कंट्रीज की अदर कंट्रीज से टच करती है, मतलब ऐसी कौन सी कंट्री है जो सबसे ज्यादा अदर कंट्रीज से बाउंड्री शेयर करती है, तो वो है रशिया। रशिया और चाइना दोनों ही ऐसी कंट्रीज हैं, दोनों की बाउंड्री बारह बारह कंट्री अदर कंट्रीज से टच करती है। क्लियर? रशिया और चाइना दोनों की बाउंड्री बारह बारह कंट्रीज से टच करती है। कुछ इस तरह से दोनों क्या बनती हैं, सबसे ज्यादा अदर कंट्रीज को बाउंड्री को टच करने वाली कंट्री बनती हैं। इतना आपने जान लिया। तो नॉर्थ एशिया आपको याद हो गया। अब नॉर्थ एशिया के बाद मैं आपको कहां पे लेके आना चाहता हूं, ईस्ट एशिया में। ये थोड़ा सा जल्दी जल्दी मैं अब आपको कराऊंगा, सिर्फ कंट्रीज में आपको पढ़ाऊंगा और कुछ इंपॉर्टेंट आइडेंटिटीज आपको पढ़ाऊंगा। तो जैसे हम ईस्ट एशिया की तरफ आए तो ईस्ट एशिया में मैंने आपको बताया सेंट्रल एशिया के ईस्ट में पहुंचे तो इसमें कंट्री कौन कौन सी आती हैं। सबसे पहला मंगोलिया नाम की कंट्री। आपने चंगेज खां का नाम तो सुना ही होगा, तसल्ली से पीट के गया था वो इंडियंस को, गया था कि नहीं गया था, और लूट पाट के आपके पास यहाँ पे आया था और चंगेज खां से अटैक से डरते थे। तो यहाँ पे जैसे आप पहुंचे तो मंगोलिया नाम की कंट्री, इस कंट्री का नाम क्या है, उड़न बटर है। इसके नॉर्थ में जाओगे तो नॉर्थ में क्या है आपकी रशिया है, और साउथ में आप जाओगे तो क्या है आपका चाइना है। तो यहाँ पे जैसे आप मंगोलिया को देखते हो, फिजिकल फीचर्स में ऑलरेडी बाद में कराऊंगा, मैं बोल रहा हूं पहले ही कि सारे फिजिकल फीचर्स हम बाद में पढ़ाएंगे, पहले पॉलिटिकल हम कर रहे हैं। तो रशिया, रशिया के साउथ में चाइना, इन दोनों के बीच में एक लैंडलॉक्ड कंट्री है, वो कौन सी है, मंगोलिया। तो कई बार पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा भू आविष्टित देश है, which of the following is landlocked country, तो Mongolia is the landlocked country. और ईस्ट एशिया की ओनली लैंडलॉक्ड कंट्री भी यही है। ईस्ट एशिया में जितनी कंट्री है वो सारी की सारी उनकी बाउंड्री कहीं ना कहीं ओशियन से टच करती है, मंगोलिया की बाउंड्री टच नहीं करती। चंगेज खां को याद रखना, गोबी डेजर्ट को याद रखना, और इसकी कैपिटल क्या है, उड़ान बटोर इसकी कैपिटल है। नेक्स्ट हम आ जाते हैं चाइना की तरफ। जैसे ही चाइना की बात करते हो तो second most populous country of the world, area wise third, जो आपके पास एरिया वाइज अगर आप जाके देखोगे रशिया के बाद कनाडा, पहले रशिया, रशिया के बाद अगर आप जाओगे तो फिर कनाडा के बाद यूएसए के बाद fourth largest country of the world ये आपकी बनती है एरिया वाइज। कहीं कहीं जगह पे आप जाके देखोगे चाइना थर्ड लार्जेस्ट कंट्री दिखाता है, इसलिए मैंने बोला था आपको फोर्थ लार्जेस्ट याद रखना है, क्योंकि अगर थर्ड दिखा रहा है इसका मतलब ताइवान को इसने ऑक्यूपाई करके रखा है, तो ताइवान का ऑफिशियली आपने रिकॉग्निशन कर दिया, आपको नहीं करना, चाइना फोर्थ पे ही रखना है। मैं कह रहा हूं सही है, टेंशन मत लो, जैसे एग्जाम में लगा के आओगे सारी की सारी बातें सही निकलेंगी। क्लियर? तो चाइना, चाइना के बाद आप जैसे ही पहुंचोगे तो चाइना की कैपिटल क्या है, बीजिंग है। क्लियर? चाइना की कैपिटल कौन सी है, बीजिंग है। और बीजिंग के अलावा दो और आपको याद रखनी है, एक तो हांगकांग याद रखना है हांगकांग सिटी एक ऐसी सिटी है जो कि कमर्शियल सिटी है, प्रेजेंट में बहुत ही ज़्यादा करंट अफेयर्स में है ये सिटी। क्यों है सिटी? क्योंकि ये प्रोटेस्ट कर रही है, चाइना क्या करना चाहता है, इसकी ऑटोनॉमी को छीनना चाहता है। जिस तरह से तिब्बत की ऑटोनॉमी इन्होंने छीन ली, उसी तरह से चाइना इसको छीनना चाहता है। तो हांगकांग याद रखना, पहले ये यूनाइटेड किंगडम ब्रिटिशर के अंडर में आया करता था, लेकिन 1997 में ब्रिटिशर ने इसे किसको दे दिया, चाइना को, एक शर्त पे कि इसको ऑटोनोमस प्रोविंस बनाए रखोगे, लेकिन चाइना इसका वायलेशन कर रहा है, इसकी वजह से यहाँ पे अम्ब्रेला रेवोल्यूशन हो रहा है। तो पहली सिटी कौन सी याद रखनी है, एक तो आपको चाइना की कैपिटल याद रखनी है बीजिंग, यहाँ पे आपको दिख रही है बीजिंग। दूसरी सिटी हांगकांग याद रखनी है, न्यूज में रहती है। तीसरी सिटी अगर आप जाओगे तो तीसरी सिटी आपको कौन सी याद रखनी है, होनजाऊ नाम की सिटी। यहाँ पे जो सिटी दिख रही है वो कौन सी है, होनजाऊ नाम की सिटी। ये पोर्चुगीज से आज़ादी के बाद पोर्चुगीज से ली गई थी, ये आपको याद रखना है, क्लियर। उसके बाद ताइवान याद रखना है, यहाँ पे ताइवान है, कैपिटल है ताइपे, ये अलग से कंट्री है, चाइना अपने मैप में दिखाता है, क्लेम करता है। अगर इसको मिला दो तो चाइना थर्ड लार्जेस्ट कंट्री हो जाता है, लेकिन ये अलग से ही है, इसलिए हम चाइना को फोर्थ लार्जेस्ट कंट्री बोलते हैं। उसके बाद अगर आप बात करोगे कि सर और कौन कौन सी कंट्री है, मंगोलिया, मंगोलिया के बारे में आपने बता दिया, लैंडलॉक्ड है, चाइना के बारे में आपने बता दिया। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो फिर है आपकी नॉर्थ कोरिया नाम की कंट्री, जैसे आप देखोगे नॉर्थ कोरिया, नॉर्थ कोरिया की कैपिटल कौन सी है, प्योंगयांग है। कौन सी है, प्योंगयांग है। अब यहां से कुछ ट्विस्ट आते हैं, उन ट्विस्ट को और याद रख लो। यहां पे कौन सा है, सी ऑफ जापान है। यहां पे आपका कौन सा है, येलो सी है। कौन कौन सा है, सी ऑफ जापान और येलो सी आपको यहां पे देखने को मिलेंगे। तो यहां पे जैसे आप जाओगे तो जो नॉर्थ कोरिया नाम की कंट्री आपको दिख रही है, इसकी बाउंड्री किससे टच करती है वो देखो। यहां पे क्या है आपका, रशिया है, और दूसरा कौन सा है, रशिया के बाद अगर आप जाके देखोगे यहाँ पे चाइना है, यहाँ पे रशिया है। रशिया और चाइना इन दोनों से बाउंड्री टच कर रही है नॉर्थ कोरिया की, समझ गए ना। उसके बाद तीसरी किससे बाउंड्री टच कर रही है, साउथ कोरिया से इसकी बाउंड्री टच कर रही है। तो तीन कंट्रीज किस किस से बाउंड्री टच करती है नॉर्थ कोरिया की, एक तो चाइना, रशिया और साउथ कोरिया से बाउंड्री टच करती है। उसके बाद इसके साउथ में इसकी कैपिटल क्या है, प्योंगयांग है। अब जैसे हम साउथ में गए तो साउथ कोरिया, साउथ कोरिया की कैपिटल क्या है आपकी, सियोल है। अब यहां पे अच्छी बात याद रखना, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया ये दोनों कोरियन पेनिनसुला के अंडर आते हैं, इसको हम कोरियन पेनिनसुला बोलते हैं। पहले ये एक ही कंट्री हुआ करती थी, लेकिन बाद में जब सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ उसके बाद जब रायता फैलना स्टार्ट हुआ तो जो नॉर्थ कोरिया है इस नॉर्थ कोरिया पे यूएसएसआर ने कब्जा जमा लिया, इसके साउथ में साउथ कोरिया पे यूएसए ने कब्जा जमा लिया। यूएसए ने यहां पे कैपिटलिज्म को प्रमोट करा, इसलिए साउथ कोरिया आज डेवलप्ड कंट्री है, जबकि नॉर्थ कोरिया किम योंग युंग जो आपके पास हैं वो डिक्टेटर हैं, आज भी इस गवर्नमेंट की यहां पे चलती है। तो यूएसएसआर और चाइना का इन्फ्लुएंस किस पे होता है, नॉर्थ कोरिया पे। तो हमेशा याद रखना नॉर्थ कोरिया की बाउंड्री चाइना से और रशिया से टच करती है, इसलिए सोवियत है।
आज भी ये सोशलिस्ट आइडियोलॉजी को फॉलो करता है और किम योंग का नाम आपने सुना ही होगा, सन की रूलर का नाम सुना ही होगा। क्लियर। और जब सेकंड जो आपके पास कोल्ड वॉर हुआ था, उस कोल्ड वॉर में इनकी जबरदस्ती एक बाउंड्री बनाई गई, उस बाउंड्री को हम क्या बोलते हैं, 38 डिग्री पैरेलल बोलते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट है, तुरंत रट्टा मान लीजिए, 38 डिग्री पैरेलल ये कहलाती है। बहुत बढ़िया, अगर इतना सब आपको समझ आ गया तो उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। तो नेक्स्ट आपके पास है, नेक्स्ट कंट्री कौन सी है इसमें, नेक्स्ट कंट्री है जापान। इसके बारे में ऑलरेडी मैंने आपको पढ़ा दिया था, होकाइडो, होन्शू, शिकोकू, क्यूशू और यहाँ पे रुकुयू आइलैंड्स मैंने आपको बता दिए थे। जो इसको हम क्या बोलते हैं, country of land of rising sun आप इसे बोलते हो। सबसे ज्यादा अर्थक्वेक्स भी यहीं पे आते हैं, वोल्केनोज भी यहीं पे आते हैं। इसकी कैपिटल्स कंट्रीज के जो आपके पास सिटीज हैं वो कौन कौन सी याद रखनी है। होकाइडो के बाद होन्शू आइलैंड में यहाँ पे टोक्यो, नागोया, ओसाका और हिरोशिमा नाम की चार सिटीज हैं। इन चार सिटीज सबसे पहले आइलैंड्स को नॉर्थ टू साउथ याद रखना है, वो कल ही आपको याद हो गए थे बड़े अच्छे से। अब इन सिटीज को याद रखना है, टोक्यो को याद रखना है, नागोया, ओसाका, हिरोशिमा, और उसके बाद आप जाओगे तो फिर आपको नागासाकी नाम की सिटी यहाँ पे याद रखनी है। तो जापान की कैपिटल याद रख लो, बहुत बढ़िया बात। इसके बाद साउथ में आते तो हमें क्या मिलता है, ताइवान मिलता है, ताइवान नाम की कंट्री। तो ईस्ट एशिया में टोटल कंट्रीज कितनी हो गई, Mongolia the only landlocked country of East Asia, second China the most populous country, क्या जो fourth largest country of the world China आपके पास हो गया। चाइना में सिटीज कौन कौन सी फिलहाल में हमने याद रखी है, पहला जो आपके पास है बीजिंग आपने याद रख लिया, दूसरा मैंने आपको बोला था ग्वांगझोउ जो वाला एरिया आपके पास था, ग्वांगझोउ वाला एरिया वो याद रखा, उसका बाद हांगकांग वाला एरिया है वो आपने याद रखा, इसको आपको याद रखना है। ताइवान जो आपके पास है पहली कंट्री, दूसरी कंट्री, तीसरी कंट्री ताइवान, इसको यूनाइटेड नेशन रिकॉग्नाइज नहीं करता लेकिन हम रिकॉग्नाइज करेंगे because मैं चाहता हूं कि आप इसको रिकॉग्नाइज करो। क्लियर। मैं हूं परफेक्ट डिक्टेटर, मैं हूं किंग जोंग, जो मैं पढ़ाऊंगा वो आपको पढ़ना पड़ेगा। यहां पे आपकी बात हो गई नॉर्थ कोरिया नाम की कंट्री, साउथ कोरिया की नाम की कंट्री। नॉर्थ कोरिया कैपिटल क्या है, प्योंगयांग है। साउथ कोरिया की कंट्री का कैपिटल क्या है, सियोल है। फिर क्या है आपका जापान, जापान की कैपिटल क्या हो गया, जापान की कैपिटल है टोक्यो। इस तरह से कांग्रेचुलेशन, ईस्ट एशिया का Political Map आप बड़े अच्छे से कर चुके हो, ईस्ट एशिया का Political Map आपने तैयार कर लिया। जी हाँ, जो सिटीज मैं आपको बता रहा हूं वो सिटीज आपको याद रखनी है। क्लियर। जो सिटीज मैं आपको बता रहा हूं वो आपको याद रखनी है। और ये 38 डिग्री पैरेलल का मतलब क्या होता है, आपने अक्षांश और देशांतर पढ़े होंगे, जो अक्षांश रेखाएं होती हैं, क्लियर, जो आपकी लैटिट्यूड लाइंस होती हैं उनको हम पैरेलल्स बोलते हैं। अगर आपने लॉन्गिट्यूड्स एंड लैटिट्यूड्स पढ़ी हुई हैं तो उनको हम पैरेलल बोलते हैं। तो जो 38 डिग्री जो लैटिट्यूड होती है उसको 38 डिग्री यहाँ पे अगर आप जाओगे इस लैटिट्यूड से इसकी बाउंड्री बनती है, इसलिए हम क्या बोलते हैं 38 पैरेलल इसे बोलते हैं।
रशिया की सिटी मैं आपको बाद में बताऊंगा, फिलहाल तो आपको मॉस्को याद रखनी थी। रशिया में तीन सिटीज़ मैंने आपको बताई थी, एक तो मैंने व्लादिवोस्टॉक आपको बताई थी, दूसरा मैंने आपको मॉस्को बताई थी, तीसरा सेंट पीटर्सबर्ग आपको बताई थी। ये तीन आपको सिटीज़ हैं याद रखनी है। इसके बाद अगर आप जाओगे तो यहाँ पे जो यतेनबर्ग है ये भी आप याद रख सकते हो। और उसके बाद कुछ रिसोर्सेज वाली जो कंट्रीज़ हैं, कहाँ कहाँ पर सिटीज़ हैं जो रिसोर्सेज हैं, उनको मैं एक एक करके आपको बताता रहूँगा, तो वो सिटीज़ आप याद रख लेना। यहाँ पे वोल्गा नाम की सिटी है, ये आपकी सिटीज़ हैं। क्लियर। वैसे रशियन बड़ी डिफिकल्ट होती है, इन सिटीज़ का नाम याद रखना खतरे से खाली नहीं होगा अगर इसके बाद अगर आप जाओगे। मंगोलिया में उड़न बटर अकेला याद रखना है, कैपिटल तो हमेशा याद रखनी है। और यहाँ पे चाइना में, चाइना में अगर आप एक अच्छा ऑब्जर्वेशन कर रहे हो जो कि यूपीएससी में पूछा जा सकता है, चाइना की मेजोरिटी सिटीज़ हैं वो ईस्टर्न एरिया में, जाके देखो चाइना की मेजोरिटी सिटी है वो ईस्टर्न एरिया और खासकर कोस्टल एरियाज में चाइना की सारी की सारी सिटीज़ हैं, वेस्टर्न एरिया में सिटीज़ है ही नहीं। रीज़न क्या है? क्योंकि यहाँ पे तिब्बतियन प्लेट्यू है और प्लेट्यू के साथ यहाँ पे पानी भी कम है, एग्रीकल्चरल लैंड भी कम है, तो वेस्टर्न चाइना में बहुत ही कम पॉपुलेशन रिसाइड करती है। यहाँ पे तो बड़ी बड़ी सिटीज़ हैं ही नहीं, सबसे बड़ी सिटी चाइना की कहाँ पे है? ईस्टर्न एरियाज में। इसके बाद अगर आपका कोई भी डाउट है तो जल्दी से आप मुझे बता दीजिए। जी हाँ, बहुत बढ़िया। अगर मैं पीएम बन गया, प्राइम मिनिस्टर बन गया, बन गया क्या मैं बनूंगा ही, आप सब मुझे सपोर्ट करोगे, सपोर्ट नहीं करोगे तो भी ज़बरदस्ती, क्योंकि मैं आपको क्या बनाऊंगा, मेरा कैबिनेट मिनिस्टर बनाऊंगा, और मिनिस्टर बनना है तो आपको सपोर्ट करना ही पड़ेगा। तब हम देखते हैं कि कैसे इंडिया में ये लोग इंडिया का जो पाकिस्तान पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है वो इंडिया में प्लॉट नहीं करते। ईस्ट एशिया, जल्दी से आइस को क्लोज कर लीजिए, फिर मैं आपको आगे के मैप की तरफ लेके जा पाऊँ। ईस्ट एशिया में कौन कौन सी कंट्रीज हैं? साउथ, सबसे पहले रशिया को इमेजिन कर लिया। रशिया को इमेजिन करने के बाद साउथ में पहुंचे तो मंगोलिया कैपिटल क्या है मंगोलिया की, याद करिए उड़न बटर। इसके साउथ में आते तो हमें क्या मिल रहा है, चाइना मिल रहा है। चाइना की कैपिटल क्या है, बीजिंग है। अब चाइना के ईस्टर्न साइड में जाता हूं तो ईस्टर्न साइड में जाने से चाइना की बॉर्डर टच कर रही है और किसकी टच कर रही है, एक और बॉर्डर रशिया की। चाइना और रशिया की कलेक्टिव बॉर्डर के साथ हमें क्या मिल रहा है, नॉर्थ कोरिया मिल रहा है। नॉर्थ कोरिया की कैपिटल क्या है, आइस को क्लोज करके रखिए। नॉर्थ कोरिया की कैपिटल क्या है, प्योंगयांग मैंने आपको बताई थी। नॉर्थ कोरिया के बाद जैसे ही आप जाओगे तो एक 38 डिग्री पैरेलल है, उसके बाद आपको साउथ कोरिया मिल जाएगा। साउथ कोरिया की कैपिटल क्या है, सियोल है। प्योंगयांग और सियोल दोनों याद हो गए। जो साउथ कोरिया है वो कैपिटलिस्ट कंट्री है, यहाँ पे लीडर्स होते हैं, यहाँ पे इलेक्शंस होते हैं। नॉर्थ कोरिया में इलेक्शंस नहीं होते, यहाँ पे किम जोंग नाम का डिक्टेटर यहाँ पे आज भी राज करता है। क्लियर। ये परफेक्टली सोशलिस्ट इकोनॉमी का एग्जाम्पल है, क्लोज्ड इकोनॉमी का एग्जाम्पल है। जब मैं आपको इकोनॉमिक्स पढ़ाऊंगा तब सारी की सारी चीजें ये पढ़ाऊंगा। उसके बाद जल्दी से आज आपने नहाया नहीं इतनी गर्मी में, जंप कर जाइए सी ऑफ जापान में। जैसे ही सी ऑफ जापान में आप जंप कर गए, आप जापान पे पहुंच गए। जापान की कैपिटल क्या है, टोक्यो। टोक्यो के बाद अगर आप जाके देखोगे यहाँ पे काफी सारे आइलैंड हैं। नॉर्थ टू साउथ देखोगे तो होकाइडो, होन्शू, शिकोकू, क्यूशू और रुकुयू नाम के आइलैंड्स हैं। यहाँ पे जाकर होकाइडो के बाद होन्शू आइलैंड में आए तो यहाँ पे टोक्यो नाम की जो आपके पास सिटी है वो यहीं पे। क्लियर। हिरोशिमा नाम की सिटी है वो यहीं पे। अब जल्दी से जापान जापान के बाद येलो सी में आप जंप कर जाओ, येलो सी में जंप करने के बाद साउथ में आओ, आपको ताइवान नाम की कंट्री दिख जाएगी, जो साउथ चाइना सी में ताइवान की कैपिटल क्या है, ताइपे है। इस तरह से आपने पूरा ईस्ट एशिया इमेजिन कर लिया, और अगर इमेजिन कर लिया तो कंग्रेचुलेशन, आपको ये याद हो गया। एक बार याद हो गया तो हमेशा के लिए याद हो गया। काफ़ी सारे प्रीलिम्स के क्वेश्चन यहाँ से आपके बनते हैं, काफ़ी सारे क्वेश्चन बनते हैं। क्लियर, अनगिनत क्वेश्चन है, कई बार क्वेश्चन आपके बनते हैं और वो सारे के सारे क्वेश्चन आपको याद हो गए। क्लियर, अगर आप याद हो गए और अगर आप चाहते हो कि इस क्लास को कंटिन्यू करें तो जल्दी से आप मुझे कंटिन्यू करके लिख दीजिए, अदरवाइज हम हमारी क्लास को कल कंटिन्यू करेंगे। <clears throat> ये सिटीज़ क्यों याद रखनी है मैं आपको बताता हूँ, सिटीज़ क्यों याद रखनी है उसका कारण मैं आपको बताता हूँ। upsc अगर आप तैयार कर रहे हो तो इन सिटीज़ को नॉर्थ टू साउथ पूछ लिया जाता है फर्स्ट। दूसरा ऐसा ही पूछ लिया जाता है कि इक्वेटर से जो आपके पास है दूर सिटीज़ हैं उनको ऑर्डर में आपको जमाना होता है, कैपिटल्स को जमाना होता है, इसलिए मैप से ही सारी चीज़ें याद रखें। अब एक और कारण क्या है, कई बार हम क्या करते हैं, जैसे आप देखोगे तो यहाँ से आपकी एक पास होती है, एक जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर वो कुछ इस तरह से पास होती है, चाइना से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होती है। हम कई बार चाइना को एक्सक्लूड कर देते हैं कि चाइना से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास नहीं होती, तो आपको ये याद रखना है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर चाइना से पास होती है, और जो हांगकॉन्ग नाम की सिटी है वो लगभग लगभग ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के एकदम पास ही आती है। क्लियर, <clears throat> इतना आपने याद रख लिया। सभी बोल रहे हैं कंटिन्यू कंटिन्यू, मजा आ रहा है, बेस्ट चल रहा है, बहुत बढ़िया, धमाकेदार, पैसे वसूल हो रहे हैं, चलो बहुत बढ़िया। हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट डिवीजन की तरफ, और ये लास्ट का, आज का लास्ट डिवीजन होने वाला है, बाकी सारे डिवीजन मैं आपको कल कराऊंगा। तो फर्स्ट मैंने पढ़ा दिया आपको नॉर्थ, आपको याद हो गया, बहुत बढ़िया। रशिया ही अकेला आया था, उसमें काफ़ी सारी सिटीज़, ट्रांसकॉन्टिनेंटल रेलवे आपने याद रख ली। उसके बाद मैंने आपको ईस्ट एशिया पढ़ा दिया। ईस्ट एशिया में क्या क्या पढ़ा था हमने, चाइना पढ़ा, मंगोलिया पढ़ा, नॉर्थ कोरिया पढ़ा, साउथ कोरिया पढ़ा, उसके बाद जापान पढ़ा, उसके बाद ताइवान पढ़ा। ये सारे के सारे ईस्ट एशियन कंट्री थी। अब ईस्ट एशिया के बाद जैसे ही आप पहुंचते हो तो ईस्ट एशिया के बाद जो नेक्स्ट है, एकदम सरल सा बता देता हूं मैं, साउथ ईस्ट एशिया स्टार्ट नहीं करता, जो आपके पास साउथ एशिया पे मैं आपको कवर करा देता हूं, साउथ एशिया कहां पे, उसके बाद साउथ ईस्ट एशिया को मैं आपको कवर कराऊंगा। क्लियर, अभी हम कहां पे चल रहे हैं, नॉर्थ पे, उसके बाद ईस्ट कर लिया। अब मैं आपको साउथ पढ़ा देता हूं ताकि आपको ज्यादा चीजें याद ना करना पड़े, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ मैं पढ़ा रहा हूं वहां से काम नहीं होगा, याद रखना। जब तक आप मैप पे सारी चीजों को प्लॉट नहीं करोगे, समझने की कोशिश नहीं करोगे, अंडरस्टैंडिंग लेके नहीं आओगे, ये सारी चीजें नहीं हो पाएंगी। सुनने में अच्छा लगता है जब टीचर कराता है तब अच्छा लगता है, उसके बाद भूल जाओगे, और भूल जाओगे तो फिर आपकी दिक्कत परेशानी स्टार्ट हो जाएगी। अब हम कहां पे जा रहे हैं, साउथ एशिया पे जा रहे हैं। जैसे आप साउथ एशिया के पास जाओगे तो साउथ एशिया में कौन कौन सी कंट्रीज आती हैं, चाइना के साउथ वाली जो कंट्रीज होती हैं वो चाइना के साउथ, साउथ एशिया में आती हैं। कौन कौन सी कंट्रीज हैं एक बार जाके देख लो। सबसे पहली कंट्री मैं स्टार्ट करता हूं। पहली कंट्री अगर हम क्लॉकवाइज ही स्टार्ट कर लेते हैं, हमारे भाई पाकिस्तान से स्टार्ट कर देते हैं। तो पाकिस्तान नाम की कंट्री है, ये पहली कंट्री है। आपको पता होगा हम आज़ाद कब हुए थे, जो आपके 15 अगस्त को हम आज़ाद हुए थे 1947 को हम आज़ाद हुए थे, 200 साल की पूरी पूर्ण रूपीन पिटाई आपने खाई थी। क्लियर, ब्रिटिशर से आज़ाद हुए थे। वैसे ही पाकिस्तान भी ब्रिटिशर से आज़ाद हुआ था, लेकिन पता नहीं कैसे ये 14 अगस्त को आज़ाद हो गया था, 14 को ये आज़ाद हो गया था। तो हम दोनों क्या हुए थे, एक साथ आज़ाद हुए थे और एक साथ तीन देश बने थे, पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश। हालांकि बांग्लादेश बाद में बना, ये पहले ईस्टर्न पाकिस्तान कहलाता था। तो याद रखना अभी पाकिस्तान, पाकिस्तान की कैपिटल क्या है, इस्लामाबाद। क्लियर, पॉपुलर सिटी कौन कौन सी है, यहाँ पे लाहौर है, उसके बाद क्वेटा के पास बात करोगे और कराची, ये कुछ पॉपुलर सिटीज हैं जो आपको इसमें याद रखनी है। कितनी प्रोविंस में डिवाइड किया गया है वो मैं आपको डिटेल में पढ़ाऊंगा, क्योंकि ये हमारा भाई है और भाई के बारे में सारी चीजें आप आपको जाननी चाहिए। हालांकि करंट अफेयर आप सेशन देखते हो तो करंट अफेयर सेशन में सारी की सारी चीजें बड़ी क्लियर मैं आपका कर देता हूं जो कि करंट अफेयर में आता है। इनकी जो बाउंड्री है उसको हम क्या बोलते हैं, लाइन ऑफ कंट्रोल बोलते हैं और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल इसको बोला जाता है। अब उसके बाद जैसे ही आप जाओगे तो नेक्स्ट कंट्री कौन सी होती है, चाइना, जो कि इसके अंदर में नहीं आती। चाइना के साउथ वाला साउथ एशिया में आता है। तो नेक्स्ट कौन सा हो गई मेरी, नेपाल। आजकल ये बड़ा रूठा चल रहा है, ऐसा लग रहा है कहीं ना कहीं ब्रेकअप हो जाएगा हमारा, लेकिन ब्रेकअप नहीं होगा क्योंकि परमानेंट सात जन्म का रिश्ता हमारा चलता है नेपाल से। तो नेपाल जो आपके पास है, नेपाल को आप याद रखोगे सेकंड कंट्री के रूप में। पहला पाकिस्तान आपने याद रखा था, पाकिस्तान याद हो गया। दूसरा नेपाल, नेपाल की कैपिटल क्या है, काठमांडू। ये पूरा का पूरा हिमालयन स्टेट है, हिमालय में स्थित है, इसकी कैपिटल है काठमांडू। और पशुपतिनाथ टेम्पल के लिए ये पूरी कंट्री है, ये विख्यात है। और यहाँ पे अगर आप जाके देखोगे, यहाँ पे एक माउंट एवरेस्ट नाम का माउंटेन है जो कि वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट है, ये भी आपको याद रखना है। तीसरी कंट्री कौन सी है, भूटान नाम की कंट्री। भूटान नाम की कंट्री की कैपिटल क्या है, थिम्पू। बुद्धिस्ट कंट्री है, याद रखना कौन सी कंट्री है, बुद्धिस्ट कंट्री है। इंडिया पे डायरेक्टली डिपेंडेंट होती है, इवन इसको आजाद करवाने में इंडिया का बहुत बड़ा महत्व था। यहां पे कुछ डिस्प्यूटेड एरिया चलते हैं। ये जो डिस्प्यूटेड एरिया है, ये एरिया अक्साई चीन है जो कि इंडिया चाइना का है। यहां पे अगर आप जाओगे इंडिया और नेपाल के बीच में कुछ डिस्प्यूटेड एरिया है, एक तो काला पानी होता है और एक लिपुलेख वाला एरिया है। यहाँ पे भूटान के पास जाओगे तो यहाँ पे डिस्प्यूटेड एरिया जो आपके पास है, इस डिस्प्यूटेड एरिया यहाँ पे भी आपका चाइना के अंदर आता है, जो भूटान और इंडिया जिसको हम बोलते हैं डोकलाम, इसे हम क्या बोलते हैं, डोकलाम। उसके बाद अगर आप जाओगे तो नेक्स्ट कंट्री म्यांमार में इंक्लूड मत करना। उसके बाद नेक्स्ट कंट्री है बांग्लादेश। बांग्लादेश अगर जाके देखोगे तो जूट प्रोडक्शन के लिए जानी जाती है। ढाका, ये पाकिस्तान से आजाद हुई थी नाइनटीन सेवेंटीज के टाइम पे। मुजीबुर रहमान नाम का जो बंदा था, लीडर था, उसके उसने इसको आजाद कराया था। जो भारत में इंदिरा गांधी जी थी, उन्होंने बहुत ही ज्यादा हेल्प करी थी, इसकी वजह से उनको आयरन लेडी भी कहा जाता है। मुजीबुर रहमान उन्हीं की जो लड़की हैं, आजकल आप जाके देखोगे शेख हसीना जी कल न्यूज में थी, मोहम्मद जो आपके पास यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, उन प्राइम मिनिस्टर साहब ने ईद मुबारक की बधाई दी थी या ईद मुबारक उनको बोला था। तो बांग्लादेश आपको याद रखना है, कैपिटल क्या है, ढाका। उसके बाद इंडिया याद रखना है, इंडिया की कैपिटल है दिल्ली। इसके बारे में धूम धड़ाके से मैं आपको पढ़ाऊंगा, इसलिए मैं इसके बारे में कुछ भी नहीं बता रहा। मुझे नहीं पता यहाँ पे कौन कौन सी सिटीज हैं, क्योंकि इसका चिट्टा पर्चा अगले लेक्चर में या नेक्स्ट टू नेक्स्ट लेक्चर में बड़े अच्छे से खोलेंगे, बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी। उसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट सिटी कौन सी है, जो नेक्स्ट कंट्री कौन सी है वो है आपकी श्रीलंका। कैपिटल कौन सी है? कोलंबो, पुरानी कैपिटल थी। अब यहाँ पे इसको चेंज कर, कर लेना। अब चेंज करके आप क्या लिखोगे? श्री जयवर्धनेपट्टनम, इसको आप नाम कर दोगे इसका, श्री जयवर्धनेपट्टनम इसका नाम है। इसका जो लास्ट सिटी है वो या लास्ट कंट्री है वो कौन सी है? मालदीव्स। कल मैंने आइलैंड दिखाए थे, मालदीव की कैपिटल क्या है? माले है, ये आपको याद रखना है। तो टोटल कंट्रीज कौन कौन सी है साउथ एशिया में? पहला पाकिस्तान, दूसरा इंडिया, तीसरा नेपाल, चौथा है भूटान, पांचवा है बांग्लादेश, छठवां है श्रीलंका और सातवां कौन सा है यहाँ पे अगर आप आओगे तो मालदीव। सभी कंट्रीज की कैपिटल आपको याद रखनी है। और यहाँ से अगर आप जाके देखोगे इक्वेटर पास होती है, यहाँ से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होती है, बांग्लादेश से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होती है, इसको आपको बड़े अच्छे से याद रखना है। उसके बाद अगर हम जाके देखेंगे कि ये सारी की सारी कंट्रीज ने एक इकोनॉमिक ग्रुपिंग बना के रखी हुई है। क्लियर, अपने आप को एक ग्रुप बना के रखा हुआ है। इस ग्रुप को हम क्या बोलते हैं? सार्क आप इसे बोलते हो, South Asian Association for Regional Cooperation आप इसे बोलते हो। क्लियर, क्या हम बोलते हैं? South Asian Association of Regional Cooperation बोलते हैं। इन सारी की सारी कंट्रीज ने एक ग्रुप बना के रखा हुआ है, इकोनॉमिक ग्रुप बना के रखा हुआ है इन सारी साउथ एशियन कंट्रीज में। अब आपको पता चल जाएगा कि सार्क के मेंबर कौन से हैं, तो तुरंत आपको याद हो जाएगा। आज के बाद बिलीव मी आपको रट्टा नहीं मारना पड़ेगा। साउथ एशिया याद है तो ग्रुपिंग किसकी है? साउथ एशिया की है। क्लियर, नाम क्या है? सार्क है, South Asian Association for Regional Cooperation, S A A R C. कई बार आपने नाम सुना होगा करंट अफेयर में। तो ये सारी की सारी कंट्रीज आप मिला दो, याद हो गया। इसके साथ एक एडिशनल कंट्री और मिला दो, वो कौन सी हो गई आपकी? अफगानिस्तान नाम की कंट्री हो गई। जैसे ही अफगानिस्तान मिला दोगे इसके टोटल मेंबर आ गए। कौन कौन सा? अफगानिस्तान पहला आ गया, दूसरा बांग्लादेश मेंबर है, तीसरा मेंबर कौन सा है? भूटान, चौथा मेंबर आपके पास है इंडिया, पांचवा मेंबर है मालदीव्स, छठवां मेंबर है नेपाल, सातवां मेंबर है पाकिस्तान और आठवां मेंबर है श्रीलंका। तो ये टोटल सात कंट्री मैंने बताई थी। सेवन प्लस वन कर लो, अफगानिस्तान को मिला दो जो कि एक सेंट्रल एशियन कंट्री है लेकिन स्ट्रेटेजिक पॉइंट से इंपॉर्टेंट है, इसकी वजह से सार्क में आपने इंक्लूड कर लिया। तो कॉन्ग्रेचुलेशन, अब सार्क के मेंबर आपको याद नहीं करने, तुरंत के तुरंत आपको यहीं के यहीं हाल के हाल याद हो गए। सार्क बना कब था? आठ दिसंबर 1985 में बना था। क्लियर, कब बना था? 1985 में बना था। और इसका हेडक्वार्टर का ये बना कहां पे था? ढाका में था। क्लियर, एक कन्वेंशन हुई थी ढाका में और इस ढाका में जो कॉन्फ्रेंस हुई थी इसमें काठमांडू हेडक्वार्टर बनाया गया था। याद रखना, कन्वेंशन अलग जगह पे हुई थी, बनाया अलग जगह पे था, बनाया कहां पे था? ढाका में, लेकिन हेडक्वार्टर कहां पे रखा गया था? काठमांडू में रखा गया था। इसका फाउंडेशन आपको याद रखना है, एट दिसंबर याद रखना है, 1985 में बना था, बांग्लादेश के बनने के बाद बना था। और इसका हेडक्वार्टर कहां पे है प्रेजेंट में? नेपाल की कैपिटल काठमांडू में इसका हेडक्वार्टर है। क्लियर, अब जल्दी से कर लीजिए आईज को क्लोज और जो आपके थर्ड आई है उस पर जाइए और मेरी आवाज सुनने की कोशिश करिए, मधुर आवाज आप सुनिए। जैसे आईज क्लोज करी, साउथ एशिया में सबसे पहली कंट्री कौन सी है? पाकिस्तान है। पाकिस्तान की कैपिटल क्या है? इस्लामाबाद। सोचते रहिए कैपिटल को। दूसरी कंट्री कौन सी है? इंडिया। इंडिया की कैपिटल कौन सी है?
न्यू दिल्ली 1911 में आपके पास बनी थी, शायद आपको पता होगा। उसके बाद तीसरी कंट्री कौन सी है? नेपाल। नेपाल की कैपिटल कौन सी है? काठमांडू। चौथी कंट्री कौन सी है? भूटान पे पहुंच जाओ जल्दी से। भूटान, भूटान की कैपिटल आपके पास कौन सी है? थिम्पू। भूटान के बाद साउथ में आ जाओ, जो आपके पास छठवीं कंट्री है वो कौन सी है? बांग्लादेश। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका। उसके बाद अगर आप साउथ में आते हो तो नेक्स्ट कंट्री सातवीं है श्रीलंका। श्रीलंका की कैपिटल आपके पास जो आपको मिल रही है, जो श्रीलंका की कैपिटल आपको मिल रही है, जो कि सॉरी छठवीं कंट्री है, श्रीलंका की कैपिटल जयवर्धनेपट्टनम। सातवीं कंट्री आपके पास है मालदीव। मालदीव की कैपिटल क्या है? माले। क्लियर। कोरल आइलैंड है मालदीव, इतना याद रखना। एक बार अफगानिस्तान पे पहुंच जाओ, आठवीं कंट्री और मिल जाएगी। अफगानिस्तान की कैपिटल क्या है? काबुल। इस तरह से आपने सार्क के सारे मेंबर याद रख लिए। आज आपके सारे के सारे काम यहीं के यहीं बन गए। फाउंडेशन एट ऑफ दिसंबर 1985 आपने याद रख लिया। आठ नेशन साउथ, साउथ एशिया के साथ प्लस एक सेंट्रल एशिया का नेशन अफगानिस्तान आ गया। अब आप आपकी आईज को क्लोज कर सक, खोल सकते हो और जल्दी से आप, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे आप जैसे ही देखोगे हमने साउथ एशिया को कंप्लीट कर लिया। अगर सारी चीजें आपको क्लियर हो गई हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। अगर आपको ये लेक्चर बड़ा अच्छा लगता है, मजा आ रहा है आपको इस लेक्चर में, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि जो ये ज्ञान है जो मैं आपको बता रहा हूँ, इंटरेस्टिंग सा लेक्चर सभी बच्चों तक पहुंचे और उनका भी भला हो। किसी भी, हम क्या कर रहे हैं, जीरो से लेके हीरो तक की मैपिंग कर रहे हैं। मैं आपको सारे के सारे एग्जामिनेशन के क्वेश्चन एक साथ ही बता रहा हूं। इसी तरह से आप कवर करते रहोगे तो trust me and you can believe me. अगर ये बिलीव करते रहोगे, ट्रस्ट करते रहोगे, सारे के सारे क्वेश्चन आपके यहीं सॉल्व हो जाएंगे। अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहा हो तो सारे के सारे प्लेटफॉर्म्स पे आप हमें फॉलो कर सकते हो, यूट्यूब पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे और टेलीग्राम पे। अगर आप चाहते हो कि जो क्लास कब होती है उसका ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो mantha ias आपको टेलीग्राम पे सर्च करना है, विदाउट गैप सर्च करना है, बाकी सब में आपको देना है गैप। mantha ias, यहाँ पे मैं लिंक डाल देता हूँ, उस लिंक के टैप करके आप इस लेक्चर के जो टाइम है उसको आप ला सकते हो। क्लियर? आज के लिए इतना ही। थैंक यू, मिलते हैं कल। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत।